Hello everyone, good evening, welcome to Glance Academy. दोस्तों, हम लोग UPPCS Prelims 2024 के लिए लगातार जनरल स्टडीज पेपर नंबर वन के हम लोग टेस्ट पेपर कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने अभी तक जितने भी टेस्ट पेपर किए हैं वो सारे के सारे टेस्ट पेपर आपके ध्येय स्टडी आईएएस के हैं, जो UPPCS के प्रीलिम्स के टेस्ट पेपर हम लोग कर रहे हैं। और आज हम लोग टेस्ट नंबर जो करेंगे दोस्तों वो रहेगा आपका थर्टीन। और मैंने आपको बताया भी था कि पंद्रह सितंबर तक मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपको तीस से पैंतीस टेस्ट पेपर मैं करा दूं। आज थर्टीन नंबर का टेस्ट पेपर कर रहे हैं, इधर भी जो है कि तीन चार दिन का गैप हो गया, हालांकि उससे पहले मैं लगातार ही सारे टेस्ट पेपर करा रहा था। इससे पहले मैंने आपको फुल टेस्ट भी कराए थे और आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी कराए थे, लेकिन आज जो हम लोग टेस्ट करेंगे, आज हमारा ये फुल टेस्ट होगा। और मैंने हर टेस्ट में कहा था कि जब जनवरी दो हज़ार चौबीस से करंट अफेयर्स आएगा तो हम उसे रिवीजन करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जीएस का फुल टेस्ट है ये वाला, इसको नाइन नंबर छोड़ दो, हम टोटल नंबर की बात करें जो हमने थर्टीन नंबर आज करना है, लेकिन इसमें आपका जनवरी दो हज़ार चौबीस का भी करंट अफेयर्स इंक्लूड हो गया है। कल इसी तरीके से आपको टेस्ट नंबर फोर्टीन मिलेगा जिसमें फरवरी का करंट अफेयर्स रहेगा, फिर मार्च का। तो डेली बेसिस पे आपको जीएस के टेस्ट पेपर मिलते रहेंगे। और इसी के साथ हमने सीसेट के भी टेस्ट पेपर, मतलब जो पीवाईक्यूज है वो कंप्लीट कराया, जैसे दो हज़ार बारह, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार चौदह, फिर दो हज़ार पंद्रह, सोलह, ऐसे करके हम लोग पीवाईक्यूज भी कंप्लीट कर रहे हैं। और इन सभी चीज़ों को आप एक्सेस कर सकते हो यूट्यूब पे हमारे glance Academy चैनल को फॉलो करके। वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी PDF आपको मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल का ज्वाइन जरूर कर लेना। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज के क्वेश्चन नंबर वन से। यहां आपका क्वेश्चन नंबर वन है, अजंता की गुफाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अब यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और आपको इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ना है और सही उत्तर जो होगा उसके साथ जो व्याख्या है, जो रीजंस होंगे, जो कारण होंगे, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। लिख रहा है यह महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में सह्याद्री पहाड़ियों पर स्थित है। तो देखिए सह्याद्री पहाड़ी पे तो है ही स्थित है, साथ ही साथ औरंगाबाद जिले में, जिला भी कंफर्म होना चाहिए क्योंकि अजंता की गुफाएं वहीं पर स्थित है। पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, यह गुफाएं वरगुना नदी घाटी के बाएं छोर पर स्थित आग्नेय चट्टानों को काटकर बनाई गई हैं। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात है, जनरली आपने पढ़ा है कि जो महाराष्ट्र हो गया या फिर दक्षिण भारत के जितने भी राज्य हो गए, कर्नाटक, गोवा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, यहाँ पर बेसाल्टिक चट्टान का विस्तार है। तो इसको आधार मान के कहीं आग्नेय चट्टान वाला ऑप्शन गलत मत कर देना, पता चले आपने ज्योग्राफी इतनी ज्यादा पढ़ ली। मैं आपको बता दूं कि ये जो गुफाएं बनाई गई वो आग्नेय चट्टानों को काटकर ही बनाई गई हैं और इसीलिए यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे। अगर मैं अजंता के गुफाओं की बात करूं तो यहाँ पर आपके महात्मा बुद्ध के जो पूर्व जन्म की कहानी है, जिसको हम लोग जातक कथाओं के रूप में कहते हैं, इनका वर्णन दीवारों और छतों पर चित्रों के माध्यम से किया गया है। तो जो अजंता की गुफा जब कभी घूमने जाओगे तो उसकी दीवारों और छतों पर देखोगे ना, तो वहां पे महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानी वर्णित की गई जो जातक कथाओं से ली गई है। तो ये हो गया पहला स्टेट क्वेश्चन।
तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करेंगे, संविधान सभा की प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष कौन थे? जब संविधान सभा गठित की गई थी और उसके जो प्रमुख कार्य थे कि संविधान का निर्माण करना है, तो संविधान निर्माण करने के लिए संविधान सभा बहुत सारी अलग-अलग समितियों और उप समितियों के माध्यम से सहयोग करके संविधान का निर्माण कर रही थी। उसमें एक थी प्रक्रिया नियम समिति, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। परंतु और जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं यानी ऑप्शन, जैसे जवाहरलाल नेहरू जी की बात करेंगे तो इनके पास दो समितियां थी, जिसमें एक थी संघ संविधान समिति और संघीय शक्ति करके एक समिति थी, ये दोनों इनके पास थी। उषानाथ सेन जी के पास अगर हम बात करेंगे तो ये प्रेस दीर्घा, ध्यान देना, प्रेस दीर्घा समिति के ये अध्यक्ष थे, ठीक है, प्रेस दीर्घा समिति के। के एम मुंशी जी की बात करेंगे तो इनके पास भी एक समिति थी जिसको कहते हैं कार्य संचालन समिति। और अगर हम सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की बात करेंगे तो उनके पास मूल अधिकार की समिति थी जिसके अंतर्गत मूल अधिकारों पर चर्चा की गई। साथ ही साथ प्रांतीय समिति का भी अध्यक्ष उन्हें बनाया गया था क्योंकि प्रांतीय एकीकरण करने की जिम्मेदारी भी उनको सौंप दी गई थी। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड है, निम्नलिखित सागरों में से किसकी औसत गहराई सबसे अधिक है? अब देखिए ये फुल टेस्ट है, इसीलिए आपको यहाँ पे हर तरीके के सब्जेक्ट मिक्स करके मिलेंगे, साथ ही साथ करंट अफेयर्स। अब यहाँ पे औसत गहराई पूछ रहा है। अगर आप साउथ चाइना सी की बात करोगे जो प्रशांत महासागर के अंतर्गत आता है, इसकी औसत गहराई लगभग बारह सौ मीटर के आसपास है। अगर हम कैरिबियन सी की बात करेंगे तो इसकी जो गहराई है लगभग 2400 मीटर के आसपास देखने को मिलेगी। बेरिंग सी की बात करेंगे, ये बेरिंग सी कहाँ पे पड़ा है आपने मेरे साथ याद होगा जब हम नॉर्थ अमेरिका पढ़ रहे थे, वहां पर नॉर्थ अमेरिका और रसिया के बीच में एक बेरिंग सी है जो क्या करता था, आर्कटिक ओशन और नॉर्थ पैसिफिक सी को आपस में जोड़ता है। बेरिंग स्ट्रेट वहां पे पड़ा था तो वहीं पे बेरिंग सी है। इसके अगर हम बात करेंगे तो लगभग 1550 मीटर इसकी औसत गहराई है। भूमध्य सागर की बात कर लीजिए तो भैया ये चौदह सौ पिचासी, लगभग चौदह सौ पिचासी मीटर इसकी औसतन गहराई है। तो सबसे अधिक जो गहराई देखने को मिलेगी वो इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग कैरिबियन सागर की है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, नौरू देश के बारे में बात कर रहे हैं हम। क्या बात करेंगे? नौरू देश, इसके संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। अब यहाँ पर देखिए कुछ स्टेटमेंट आपको ब्लर दिख रहा होगा, हो सकता है, तो प्लीज अपनी वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज कर लीजिए। यूट्यूब में जाके उस वीडियो की सेटिंग पे जो साइड में थ्री डॉट दिया होता है, मैं जो भी वीडियो पोस्ट करता हूँ एक हज़ार अस्सी की क्वालिटी तक रहता है कि ताकि आप दो सौ चालीस, तीन सौ साठ, चार सौ अस्सी, सात सौ बीस सभी क्वालिटीज पे देख सकते हो। अब यहाँ पे पेपर में इनका जो लोगो है ध्येय आई ए एस का, वो हम ब्लर नहीं कर सकते हैं, ठीक, इसीलिए जो है कि आपको थोड़ा बहुत दिक्कत हो रहा होगा, तो प्लीज क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए। नौरू देश की बात करें तो सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूंगा कि प्रशांत महासागर में बहुत सारे आइलैंड्स के ग्रुप हैं, जिसमें एक ग्रुप है आपका ओशिनिया नाम से, जैसे ओशिनिया हो गया, माइक्रोनेशिया हो गया, पॉलिनेशिया हो गया, तो इसी तरीके से ओशिनिया ग्रुप आपको देखने को मिलेगा, आइलैंड समूह, उसी का ये सबसे छोटा देश है। अब यहाँ पे देखते हैं विश्व का सबसे छोटा द्वीपीय राष्ट्र है, बिल्कुल सही है। यह मध्य प्रशांत महासागर के भूमध्य रेखा के दक्षिण में स्थित है, ये अच्छा पॉइंट है, भूमध्य रेखा के दक्षिण में स्थित है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के समीप यह स्थित है।
यह एक मूंगा द्वीप है, यानी जो प्रवाल से बनते हैं मूंगा द्वीप और जिसकी बड़ी मात्रा में फास्फेट के निक्षेप पाए जाते हैं, ये भी सही है। इसका कुल क्षेत्रफल दोस्तों लगभग 23 वर्ग किलोमीटर नहीं है, बल्कि इससे थोड़ा कम है, और उसकी बात करें तो 21.1 किलोमीटर स्क्वायर के आसपास इसका विस्तार है। इसी का मतलब हो गया कि डी ऑप्शन आपका पूरी तरीके से गलत हो गया। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। निम्न कथनों पर बात करेंगे। अनसान नगर को चीन का पिट्सबर्ग कहा जाता है और सेन्यान नगर को चीन की इस्पात राजधानी कहा जाता है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो गए। कैसे गलत हो गए? क्योंकि चीन का जो पिट्सबर्ग होता है ये सामान्यतः हम सेन्यांग नगर को कहते हैं। किसको कहते हैं दोस्तों? सेन्यांग नगर को। और चीन की जो इस्पात राजधानी यानी स्टील कैपिटल, जहां पे इस्पात का सबसे अधिक उत्पादन होता है, इसको हम कहते हैं अनसान नगर। तो कुल मिला के ये अपोजिट लिखे गए थे, ठीक। तो यहाँ पे कोई भी सही नहीं है, ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। पिट्सबर्ग आपने कहाँ पढ़ा है? अपलेशियन पर्वत के पास, नॉर्थ अमेरिका में आपने पढ़ा होगा अपलेशियन पर्वत के पास जो मैंने बताया था पिट्सबर्ग, जहाँ पे बहुत लॉ इंडस्ट्री जो है कि डेवलप होती है, तो उसी से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है। आप लोग मेरी एटलस की मैपिंग की क्लास जरूर देख लेना अगर पीसीएस की तैयारी करो या आर ओ आर ओ की, क्योंकि वहां से डायरेक्टली बहुत सारे प्रश्न आपके तैयार हो जाएंगे, फिर बाद में परेशान नहीं होना पड़ेगा वर्ल्ड ज्योग्राफी के लिए। तो इसीलिए प्लीज उसे जरूर से जरूर पढ़ लेना। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्स की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देश दे रहा है और राजधानी। अगर आप देशों की बात करोगे तो ये अफ्रीकन कंट्रीज के देश हैं, यानी अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आते हैं। जैसे घाना की राजधानी आपको अक्रा देखने को मिलेगी, नाइजीरिया की जो राजधानी है वो आपको अबूजा देखने को मिलेगी। लेकिन मोजाम्बिक की राजधानी दोस्तों लिलोंगवे नहीं होती है। मोजाम्बिक की जो राजधानी होती है उसका नाम है मापुतो। तो ये लिलोंगवे किसकी राजधानी है? ये आपने एक देश सुना होगा मलावी, जो आप अफ्रीका कॉन्टिनेंट के दक्षिण में जाओगे तो वहां पे मलावी देखने को मिलेगा देश, वहीं पर इसकी राजधानी है। और लेसेथो की बात करेंगे तो इसकी राजधानी होगी मसेरू। अब बहुत सारे एस्पिरेंट ने लेसोथो को कहीं भी अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ढूंढ लोगे नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि साउथ अफ्रीका की तरफ जाओगे, जब साउथ अफ्रीका कंट्री में, तो इंडियन ओशन की तरफ देखोगे तो बीच में अफ्रीका कॉन्टिनेंट से घिरा हुआ पूरी तरीके से लेसेथो नाम का एक छोटा सा देश है, चने के दाल के बराबर, और उसी की राजधानी मसेरू है। तो जरा गौर कर लेना, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में जब साउथ अफ्रीका में जाओगे तो वहां पे इंडियन ओशन की तरफ आप देखोगे तो ये पूरा लैंड लॉक्ड है अफ्रीका के अंदर ही अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कौन सा सही हो गया? मोजाम्बिक वाला, क्योंकि मोजाम्बिक की राजधानी लिलोंगवे नहीं है, क्योंकि ये मलावी की राजधानी होती है। मोजाम्बिक की राजधानी आपकी मापुतो होती है। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना दोस्तों, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और अपने भाई के चैनल को जरूर सपोर्ट करें, glance Academy को अधिक से अधिक इसके लिए आप लोग शेयर करें इसे, क्योंकि यहाँ पे आपको यूपीपीसीएस और आरओआरओ दोनों की कंप्लीट तैयारी देखने को मिल रही है, चाहे वो हैंड रिटन नोट्स के माध्यम से हो या फिर घटनासार की करंट अफेयर्स की मैगजीन की क्लासेस हो, हर तरीके की यहाँ पे आपको चीजें प्रोवाइड कराई जा रही हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं।
बृहद हिमालय की अपेक्षा मध्य हिमालय का आर्थिक विकास अधिक हुआ है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, बृहद हिमालय का अधिकांश भाग हिमाच्छादित है, जबकि मध्य हिमालय में शीतोष्ण प्रकार की जलवायु पाई जाती है। अब जिसने मेरे साथ वर्ल्ड ज्योग्राफी में जो क्लाइमेटिक जोन पढ़े होंगे, जलवायु प्रदेश, तो वहां पर मैंने बताया भी है कि बिल्कुल यहाँ पे ये दोनों स्टेटमेंट सही है और पहला सही हो जाएगा और व्याख्या भी करेगा। क्यों ऐसा कह रहा है? क्योंकि अगर आप देखोगे जो मध्य हिमालय है, जिसको हम लघु हिमालय कहते हैं, यहाँ पे शीतोष्ण प्रकार की जलवायु होने की वजह से यहाँ पे जो लकड़ियां पाई जाती हैं वो सामान्यतः कुछ तो मुलायम भी होती हैं और कुछ लकड़ियां कठोर भी होती हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे कुछ उद्योगों का विकास हो सका। जैसे अगर आप देखोगे जलयान उद्योग, अच्छा जलयान उद्योग अगर बनाना है पानी का जहाज, तो सामान्यतः लकड़ी ऐसी हो जो बहुत कठोर भी ना हो और बहुत ज्यादा मुलायम भी ना हो, बस एक ऐसी हो जो पानी पर तैरती रह सके। तो इसका मतलब इन लकड़ियों का प्रयोग अधिक से अधिक जलयान उद्योग के लिए होगा। साथ ही साथ पेपर बहुत हल्के बनते हैं, मतलब जो लकड़ियां बहुत मुलायम होती है, जिससे इनकी छाल और पत्तों के माध्यम से कागज उद्योग डेवलप हो सकता है। इसी के साथ साथ यहाँ पे माचिस उद्योग का भी विकास हुआ और पर्यटन का भी विकास हुआ। इसी वजह से कह सकते हैं कि मध्य हिमालय में शीतोष्ण प्रकार की जलवायु होने से आर्थिक विकास इसका अधिक हुआ। जबकि जो बृहद हिमालय है, जो आपका सबसे बड़ा हिमालय माना जाता है, जहां पर सामान्यतः ग्लेशियर वगैरह हिमनद पाए जाते हैं, अब उस बर्फीले क्षेत्र में भला कोई जाता भी नहीं है और न ही वहां पे कोई पेड़ वगैरह मिलते हैं, इसकी वजह से उनका आर्थिक विकास कम हुआ है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, भारत के चार राज्य सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा भूटान सीमा को स्पर्श करती है। बिल्कुल सही बात है। अगर मैं कुछ इस तरीके से भूटान की लोकेशन आपको बना दूं तो इस तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको अरुणाचल प्रदेश बाउंड्री शेयर करता हुआ मिलेगा, यहाँ आप देखोगे नीचे तो असम बाउंड्री शेयर करता हुआ मिलेगा, यहाँ पे कुछ इस तरीके से लंबा सा जो है कि देखने को मिलेगा वेस्ट बंगाल देखने को, और इस साइड में आपको सिक्किम देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से जो चारों राज्य आपके बाउंड्री शेयर करते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट है, भूटान की सीमा से सबसे अधिक अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है। तो बस यहीं पे गलत होगा, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा है दोस्तों वो केवल 217 किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है, जबकि अगर मैं असम की बात करूंगा तो इसकी जो बाउंड्री शेयर होती है वो 267 किलोमीटर की होती है, और इस वजह से आपका भूटान के साथ जो सबसे लंबी सीमा होगी वो अरुणाचल प्रदेश की नहीं होगी बल्कि असम की होगी। अच्छा, मैं अगर ये भी पूछूं आपसे कि भूटान के साथ भारत की कितने किलोमीटर की लंबी सीमा तय होती है, तो 699 किलोमीटर की होती है, यानी 699 किलोमीटर की पूरी बाउंड्री हमारे भूटान के साथ शेयर होती है, जिसमें चारों राज्य की सीमा को जोड़ लिया जाता है। हालांकि मैंने इस चीज को पढ़ाया है आपको, घटना चक्र शॉर्ट नोट जो इंडियन ज्योग्राफी के बनाए हैं उसमें पहले या दूसरे पेज पे ही ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो यहां आ जाते हैं अब हम, भारत के पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाहों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम क्या होगा। तो अगर आप देखोगे पूर्वी तट की बात कर रहा है कुछ इस तरीके से, भारत के इस तरीके से, चलो मैं पूर्वी तट आपका थोड़ा सा यहां बना देता हूं, ठीक है, इस तरीके से। तो अगर मैं बात करूं नॉर्थ से साउथ की ओर जाने की, तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा एक अल्लूर बंदरगाह जो कि आपका आंध्र प्रदेश में आता है।
उसके नीचे आपका चेन्नई बंदरगाह आता है जो कि ये भी आंध्र प्रदेश में आता है। इसके नीचे आपका मामल्लपुरम आता है। कौन सा आता है? मामल्लपुरम आएगा, जो कि कहां पर आएगा? तमिलनाडु में आएगा। और सबसे नीचे आपका पुदुचेरी देखने को मिलेगा। तो ये इसका क्रोनोलॉजी हो जाएगा, आप यहाँ पे इस तरीके से देख सकते हो। तो इसका जो क्रोनोलॉजी सेट होगा, सबसे पहले अल्लूर, फिर चेन्नई, फिर मामल्लपुरम, फिर पुदुचेरी, अर्थात बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अब देखिए यहाँ पे रेलवे जोन की बात की जा रही है, तो यहाँ पर देखोगे उसके हेडक्वार्टर को भी पूछा जाता है, ठीक है। पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे की अगर हम बात करते हैं तो इसी का गलत हो जाएगा, क्योंकि दिसपुर जो कि है तो असम में ही, परंतु यहाँ पर एक मालीगांव करके एक जगह है जहां पर इसका नॉर्थ ईस्ट जो पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे है उसका मुख्यालय है। और ये जो मालीगांव है ये आपके गुवाहाटी के अंतर्गत आता है असम में, ठीक है। और असम की राजधानी लेकिन दिसपुर है। फिर दक्षिण मध्य रेलवे की बात करेंगे तो इसका सिकंदराबाद सही है। पूर्व मध्य रेलवे की बात करेंगे तो हाजीपुर इसका सही है, जो पटना से हाजीपुर गांधी सेतु से कनेक्टेड है हाजीपुर जिला। फिर आपका पूर्वी तटवर्ती रेलवे की बात करेंगे जो कोस्टल रीजन होता है वो भुवनेश्वर हो जाएगा। तो केवल पहला वाला ही गलत था। अब यहाँ पे अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे स्थान दिए हुए और उनके कुछ प्रसिद्ध वस्तुएं जो भारत में आज भी लोगों को पता है या प्रचलित है, जैसे पंजिम। अब ये पंजिम कुछ और नहीं है दोस्तों, बल्कि आपका जो गोवा है, गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है। तो आप लोग क्या पढ़ते हो? पणजी पढ़ते हो, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश में अगर आप देखोगे तो P A N J I लिखी होती है उसकी राजधानी, लेकिन जो गोवा के लोग हैं वो उसको पणजी बोलते हैं। तो कोई अलग नहीं है, बल्कि यहां पर देखोगे पंजिम की बात कर लेते हैं तो ये आपके रबर इंडस्ट्रीज के लिए फेमस हो गया। जालंधर की बात करेंगे तो जालंधर आपके खेल के सामान के लिए, हालांकि अगर हम यूपी में बात करेंगे तो मेरठ में बनते हैं खेल के सामान। अंबाला की बात करेंगे तो अंबाला में वैज्ञानिक उपकरण बनते हैं। बरेली की बात करें जो यूपी के बरेली में है, मतलब यूपी के बरेली, तो यहाँ पे जरी जरदोदी का जो होता है काम कारोबार, अभी इसको जीआई टैग भी दिया गया है, जो गोटे वगैरह लगते हैं ना दुपट्टे में, साड़ियों में, सूट में, तो इसी को कहते हैं जरी का काम करना। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पे जंतु है और औसत जीवन काल को पूछा जा रहा है। औसत जीवन काल है, अंतिम जीवन काल नहीं है। जैसे अगर आप देखोगे ऊंट का औसत जीवन काल 30 वर्ष है, तो हो सकता है 30-35 वर्ष वो जीवित रह सकेगा। हाथी की बात करेंगे तो लगभग सत्तावन अट्ठावन वर्ष वो जीवित रहते हैं। कबूतर की बात करेंगे तो लगभग 10 वर्ष वो जीवित रहते हैं। अगर हम चिंपैंजी की बात करें दोस्तों, चिंपैंजी लगभग 37 ईयर जो है कि जीवित रह लेता है। गाय की बात करें तो गाय हमारी लगभग 16 साल जीवित रह लेती है। लेकिन यहाँ पे जो गलत है वो मोर है, क्योंकि मोर दोस्तों 20 वर्ष नहीं बल्कि 15 साल तक ही जीवित रह पाता है। तो ये उसकी औसत एज हो जाएगी या औसत जीवन काल हो जाएगा।
अगले प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति अंतरिक्ष में जाने वाला सबसे उम्र दराज व्यक्ति बन गया, यानी सबसे ओल्ड एज का व्यक्ति है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एड ड्वाइट, क्योंकि ये जब उम्र वहां गए अंतरिक्ष में तो इनकी एज हो चुकी थी 90 ईयर 2 मंथ। कितनी हो चुकी थी? 90 ईयर 2 मंथ। सोचो 90 साल 2 महीने की उम्र में ये अंतरिक्ष घूम के आ गए और अभी हम क्या कर रहे हैं, तैयारी में लगे पड़े हैं। तो ये है, आप देखोगे अगर इनकी बात करें तो ये 19 मई, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, 19 मई 2024 को जो ब्लू ओरिजिन के N S five, N S twenty five अंतरिक्ष यान से ये गए थे। कहां पर? स्पेस में। हालांकि इससे पहले आपने पढ़ा होगा विलियम सटनर को, क्योंकि इन्होंने भी जो है कि ये अपने पास रिकॉर्ड रखा है और 2021 में ये गए थे, परंतु इनकी एज केवल और केवल कितनी थी? 90 ईयर थी। और यहाँ पे जो हमारे एड ड्वाइट हैं ये 2 महीने उनसे बड़े हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं, जिस समय श्वास या श्वसन तंत्र ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है तो उसे ऑक्सी श्वसन कहते हैं। ऑक्सी श्वसन के परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड और एथिल अल्कोहल बनते हैं। देखिए पहला स्टेटमेंट तो सही है कि अगर आप ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन क्रिया कर रहे हो तो उसे ऑक्सी श्वसन कहेंगे, परंतु जब ऑक्सी श्वसन होता है ना दोस्तों तो उस समय एथिल अल्कोहल नहीं बनता। अब यहां पे सोचने वाली बात है कि ऑक्सी श्वसन होता क्या है, तो सीधी भाषा में कहें कि जो भी आप भोजन ग्रहण करते हो, जो भी आप खाद्य पदार्थ ग्रहण करते हो, तो भाई जो खाद्य पदार्थ होता है इनको जो है कि पूरी तरीके से ग्लूकोज में छोटे-छोटे कणों में तोड़ा जाता है, तो इसी को कहा जाता है पूर्ण ऑक्सीकरण होना। क्या होना? पूर्ण ऑक्सीकरण होना। और जब पूर्ण ऑक्सीकरण होता है तो उस समय क्या-क्या निकलता है? CO2 निकलेगा, जल निकलेगा और बड़ी मात्रा में आपको एनर्जी देखने को मिलेगी। तो क्या समझ में आया कि ऑक्सी श्वसन का मतलब हो गया कि जब आपके खाद्य पदार्थ जो आपके बॉडी के अंदर हैं इनका जब पूरी तरीके से ऑक्सीडाइजेशन हो जाएगा यानी ऑक्सीकरण हो जाएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी, जल निकलेगा और ऊर्जा बहुत अधिक मात्रा में एटीपी फॉर्म में निकलेगी, तो इसे कहते हैं। और जबकि यहां क्या कह रहा था, ऑक्सी श्वसन में CO2 तो ठीक है लेकिन एथिल अल्कोहल नहीं ठीक है। इसकी जगह अगर ये H2O कहेगा या फिर एटीपी फॉर्म में एनर्जी कहेगा तब सही होता। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया और आपसे पूछ रहा है सही, तो केवल एक आपका सही हो जाएगा। अच्छा, इसकी अगर हम बात करेंगे कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है और एथिल अल्कोहल कब बनते हैं, जब ये आपका अनॉक्सी, ध्यान देना, जब ये आपका अनॉक्सी श्वसन होता है, और अनॉक्सी श्वसन में क्या होता है, अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है, यानी कि जो खाद्य सामग्री होती है उसका अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है, यानी पूरी तरीके से ऑक्सीडाइजेशन नहीं हो पाता है। अगले प्रश्न को देखते हैं, संयोजी ऊतक के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। संयोजी ऊतक मतलब कनेक्टिव टिश्यू, अर्थात जो बॉडी ऑर्गन्स को एक जगह से दूसरी जगह पे जोड़ता है, सबसे अधिक बॉडी में इसी का प्रेजेंटेशन होता है। कहने का मतलब है इसकी लगभग 30% उपस्थिति होती है। अब आपके मसल्स से जो मांस, मतलब जो बोन है, हड्डी से जो मांस जुड़ा हुआ है वो कैसे जुड़ा हुआ है, मांस इसीलिए तो हड्डी से जुड़ा हुआ है क्योंकि आपके हड्डी और मांस के बीच में भी आपको कनेक्टिव टिश्यूज देखने को मिलते हैं। अगर आपके मांस से स्किन, जो बाहर की आपकी आउटर स्किन है, अगर ये कनेक्टेड है तो ये भी आपके कनेक्टिव टिश्यूज की वजह से है। तो बहुत जगह ये आपके शरीर में एक दूसरे अंगों को यानी एक दूसरे मसल्स, बॉडी ऑर्गन्स को जोड़ने में भूमिका निभाती है। अब यहाँ पे इसके बारे में निगेटिव स्टेटमेंट पढ़ना है। इसकी उत्पत्ति भ्रूण के मेसोडर्म से होती है, बिल्कुल सही। और यह अंगों में उपस्थित दूसरे ऊतकों को एक दूसरे से बांधने का कार्य करती है, अर्थात जोड़ने का कार्य करती है, यह भी सही है। संवहन ऊतक की अगर हम बात करें, जो कि संयोजी ऊतक की प्लाज्मा कोशिकाएं एंटीजन स्रावित करके शरीर को जीवाणु तथा अन्य बाहरी पदार्थ से रक्षा करते हैं, तो यह गलत हो जाएगा। एंटीजन नहीं होता दोस्तों, बल्कि एंटीबॉडी होता है, जो हमारे बॉडी की प्रतिरक्षा प्रणाली होती है, जो हमारे बॉडी को सुरक्षा प्रदान करता है बाहर के जीवाणुओं से लड़ने के लिए, तो वो एंटीबॉडी होता है, ना कि एंटीजन। और यहाँ पे यही चीज आपकी गलत हो जाएगी। कुछ संयोजी ऊतक संग्रह का कार्य करते हैं, बिल्कुल कुछ स्टोरेज का भी काम करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका गलत हो रहा है वो तीसरा स्टेटमेंट ही गलत हो रहा है। अब यहाँ पर अगले प्रश्न को देखते हैं। भोजन की लगातार अधिकता से एथेरोस्क्लेरोसिस, एथेरोस्क्लेरोसिस, तो यहां पर यह पूछ रहा है आपसे कि अगर आप भोजन में किसी ऐसी वस्तु का लगातार सेवन कर रहे हो जिससे ये आपकी बॉडी में एक्सेसिस हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है, तो इस तरीके की बीमारी होती है जिसको हम कहते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस। तो ये होता है आपके संतृप्त वसा के सेवन से। अच्छा, संतृप्त वसा किसे कहते हैं पता है आपको? जंतु वसा को कहते हैं। अब आप कहोगे सर हम तो वेजिटेरियन हैं, हम तो जंतु खाते नहीं हैं। जंतु वसा का मतलब हो गया दोस्तों जो जंतु की बॉडी, मतलब जो बॉडी ऑर्गन्स है उनसे बनने वाले पदार्थ, जैसे घी। घी कैसे बनता है? किसी ना किसी जानवर के दूध से ही तो घी बनेगा, चाहे भैंस के चाहे गाय के, ठीक। अगर आप बात करोगे चर्बी, जो वेजिटेरियन नहीं होते, नॉन वेजिटेरियन होते हैं, या फिर अगर आप मक्खन की बात कर लो या पनीर की बात कर लो, ठीक है, जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं, यानी कि जो जंतु वसा यूज करते हैं, और इसी वजह से आप देखोगे जाड़े में ये मैक्सिमम चीजें जम जाती हैं, जैसे मक्खन हो गया, घी हो गया, ये सब क्या होता है जाड़े में जम जाते हैं। और इसी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर भी जमते जाते हैं, इकट्ठे होते जाते हैं, जिसकी वजह से ये बीमारी हो जाती है। तो इसे संतृप्त वसा कहते हैं। अब यहाँ अगला प्रश्न है, सूर्य के परितः वृत्तीय कक्षा में गतिमान पिंड सूर्य की तरफ आकर्षित नहीं होता। बिल्कुल सही बात है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि सूर्य के चारों तरफ अगर भले कोई भी पिंड घूम रहा हो, ऐसा ये कहा तो नहीं जा रहा है ना कि सूर्य के एकदम नजदीक घूम रहा है, ये सूर्य से दूर भी घूम सकता है, कुल मिला के सूर्य का परिक्रमा कर रहा है, लेकिन वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से या पृथ्वी के अभिकेंद्रीय बल की वजह से वो उसमें मतलब सूर्य के आकर्षण बल में प्रभावित नहीं हो पाता, वो पृथ्वी पर रुका रहता है, पृथ्वी के चारों तरफ फिर घूमने लगता है। मतलब वृत्तीय पथ पर गतिमान वस्तु का कार्य करने वाले अभिकेंद्रीय बल की भी प्रतिक्रिया होती है और जिसकी दिशा केंद्र से बाहर की तरफ होती है। कहने का तात्पर्य हो गया दोस्तों कि यहाँ पे अगर मान लो मैंने सन बना दिया, इधर मान लो अर्थ बना दिया, और एक प्रोडक्ट है, एक ऐसी वस्तु जो सूर्य का परिक्रमा कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं इस पे पृथ्वी का आकर्षण बल, अभिकेंद्रीय बल काम कर रहा है, जो इसको सूर्य के गुरुत्वाकर्षण या आकर्षण बल से दूर रख रहा है, बचा रहा है। तो बिल्कुल सही बात हो जाएगी, ये दोनों स्टेटमेंट सही होंगे।
वीडियो अच्छी लग रही हो दोस्तों तो लाइक कर देना और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, वीडियो के नीचे दिया गया है, क्योंकि वहीं पर इसकी क्लास पोस्ट होने के बाद आपको PDF प्रोवाइड करा दी जाएगी और आप अपना PDF निकाल सकते हैं ध्येय आईएएस की, अगर आप गांव के दूर दराज क्षेत्रों में जहां पर इसकी PDF आपको ईजिली अवेलेबल नहीं हो रही है तो। और साथ ही साथ चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। अब यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास यानी अंकटाड जिसको हम लोग कहते हैं, United Nation Convention Trade and Development, इसकी हम बात कर रहे हैं। इसके द्वारा एक वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी की जाती है, विश्व निवेश रिपोर्ट, जिसमें देखता है कि विश्व में कहां कहां पे निवेश जारी हुआ, कहां पे इन्वेस्टमेंट सबसे अधिक आया एफडीआई के रूप में, कहां पर जो है कि नहीं आया, ये सारी रिपोर्ट जारी करते हैं। तो स्टेटमेंट है, इस रिपोर्ट में पहले स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है जबकि तीसरे स्थान पे चाइना है। यही गलत है क्योंकि आप देखोगे यूएसए तो फर्स्ट स्थान पे, ये तो बात सही है क्योंकि सबसे अधिक एफडीआई की जो प्राप्ति हुई है वो यूएसए को हुई है, लेकिन चाइना आपके तीसरे नंबर पे नहीं है बल्कि सेकंड नंबर पे है। और अगर हम भारत की रैंकिंग की बात कर लें तो इस रिपोर्ट में भारत को पंद्रहवां स्थान दिया गया है, तो दूसरा केवल सही हो जाएगा। आपको मैं बता दूं कि ये जो रिपोर्ट आई है 2024 की, ठीक है, इसमें जो आंकड़ा दिया गया वो 2023 का दिया गया कि 2023 में जो पूरा भारत में एफडीआई आया उस आधार पे भारत विश्व में पंद्रहवें नंबर पे था। लेकिन अगर आप इससे पीछे जाओगे, जो 2023 की रिपोर्ट देखोगे जिसमें पूरा आंकड़ा, पूरा डाटा 2022 का दिया हुआ है, उसमें भारत का स्थान आठवां था। कितना था? आठवां, यानी बहुत अधिक, लगभग उनचास बिलियन अरब डॉलर के हिसाब से एफडीआई आई हुई थी। और अगर हम 2022 से 2023 के अंतर्गत देखें तो लगभग तैंतालीस परसेंट की गिरावट देखने को मिलती है। सोचिए कितना बड़ा ड्रास्टिक चेंज हो गया कि जो भारत में एफडीआई आ रही थी अचानक से तैंतालीस परसेंट एफडीआई कम हो गई हमारे यहाँ। तो दूसरा स्टेटमेंट तो सही है कि पंद्रहवां स्थान है, लेकिन पहला गलत है। अब यहाँ अगला प्रश्न है, हाल ही में B I S, B I S मतलब क्या होता है कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड अर्थात भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा लॉन्च किए गए मानक I S one eight five nine zero अनुपात टू जीरो टू फोर और दूसरा one eight six zero six two zero two four, इसका संबंध किससे है? तो ये आपके इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इनसे संबंधित है। इनको ये मानक दिया गया है कि ये पर्यावरण के प्रति क्या है, गुणात्मक, अर्थात पर्यावरण से इको फ्रेंडली व्यवहार करते हैं। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है आर्सेनिक के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए यह कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों रूपों में पाया जाता है। बिल्कुल आपको पता होना चाहिए कि बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा जल प्रदूषण की समस्या है, क्योंकि आर्सेनिक आपके भौम जल जो होता है, जमीन के नीचे जो जल होता है, उसमें कहीं ना कहीं प्रदूषण की मात्रा को बढ़ा रहा है आर्सेनिक। तो ये कार्बनिक अकार्बनिक दोनों रूपों में पाया जाता है।
अगला स्टेटमेंट है कि यह कार्बनिक रूप में मनुष्यों और जानवरों के शरीर में पहुंचकर उन्हें क्षति पहुंचाता है। नहीं, अगर ये कार्बनिक रूप में हमारी बॉडी के अंदर आ रहा है तो कहीं ना कहीं डाइजेस्ट भी हो जाता है और अपघटनी भी होता है, परंतु ये जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है ना, ये अकार्बनिक रूप में करता है। किस रूप में करता है? अकार्बनिक रूप में करता है। जब ये नॉन कार्बन के फॉर्म में होता है तब ये ज्यादा प्रॉब्लम करता है। तो दूसरा स्टेटमेंट यहां पर आपका गलत हो गया। और यह तंत्रिका तंत्र को क्षतिग्रस्त करके मानसिक मंदता यानी कि जो आपका ब्रेन है उसको स्लो करता है, स्लो लर्नर, तो ये भी सही है। और इसका उपयोग गैलियम आर्सेनाइड अर्धचालक की भांति किया जाता है। गैलियम आर्सेनाइड क्या होता है? इससे क्या होता है दोस्तों, कंप्यूटर की चिप बनाई जाती है। जो कंप्यूटर का जो सर्किट होता है, चिप होता है, उसे बनाया जाता है गैलियम आर्सेनाइड से, और ये अर्धचालक की भांति कार्य करता है। तो इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया कि कार्बनिक रूप में नहीं बल्कि अकार्बनिक रूप में क्षति पहुंचाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे एक्स किरणों के बारे में बात करें, इन किरणों की तरंग दैर्ध्य जो होती है, लैम्डा जो होती है, वेवलेंथ 1.0 इंटू टेन की पावर माइनस टेन मीटर से लेकर 3 इंटू टेन की पावर माइनस एट मीटर के बीच में होती है। बिल्कुल सही है पहला स्टेटमेंट। तो दूसरी बात करें, इन किरणों की खोज रिटर ने नहीं की है दोस्तों, बल्कि किसने की है? रॉन्टजन महोदय ने की है। किसने की है? रॉन्टजन महोदय। और रिटर की बात अगर हम कर लें तो रिटर ने अल्ट्रावायलेट रेज की खोज की। किसकी? अल्ट्रावायलेट रेज की खोज की, जबकि रॉन्टजन ने आपके एक्स किरणों की खोज की। इसीलिए केवल पहला ही सही होगा, दूसरा गलत हो गया। अब यहां पर अगला प्रश्न आप देखोगे कि वायुयानों का ब्लैक बॉक्स नारंगी रंग का बनाया जाता है। नारंगी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन बहुत अधिक होता है, गलत। नारंगी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे मतलब बहुत कम होता है, हालांकि लाल का तो जो है कि सबसे कम होता है, इसीलिए प्रकीर्णन मतलब क्या होता है? फैलना। रंग जो है कि इसका फैलता नहीं है, बहुत एक सीधी रेखा में जाता है जिससे दूर तक जो है कि आराम से आप विजुलाइज कर सकते हो। अगर मैं रेड कलर की बात करूं तो उसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसीलिए आप उसे बहुत दूर तक आप देख सकते हो। इसीलिए आप देखोगे रेड लाइट पर जो ट्रैफिक सिग्नल होते हैं या फिर रेलवे के जो ट्रैफिक सिग्नल होते हैं वहां पर रेड लाइट का ही प्रयोग किया जाता है स्टॉप रहने के लिए। तो दूसरा स्टेटमेंट तो गलत हो गया। पहला ब्लैक बॉक्स नारंगी रंग का होता है, वो बिल्कुल सही है, और ये इसलिए बनाया जाता है दोस्तों क्योंकि इसमें क्या होता है, कैमरा लगा होता है। ब्लैक बॉक्स जो होता है इसमें कैमरा लगा होता है, क्योंकि अगर बाय डिफॉल्ट अगर वायुयान का कहीं एक्सीडेंट हो गया, दुर्घटना हो गई और वायुयान में क्या क्या हुआ, किन वजहों से दुर्घटना हुई उसकी, ठीक है, उन सभी चीजों की रिकॉर्डिंग कर लेता है। और ये कहीं पे भी गिर जाता है, जहां पे भी एक्सीडेंट होता है, क्रैश होता है, दुर्घटना होती है, तो वहां पे नारंगी रंग का होता है, जिसकी वजह से दूर से ही दिख जाता है और आराम से इसकी जानकारी मिल जाती है। तो इसलिए पहला सही है, आर गलत हो जाएगा, इस आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? समस्त नोटों और सिक्कों को जारी करने का एकाधिकार इसे प्राप्त है। पहली चीज, सिक्के जारी करने का काम इसका नहीं होता बल्कि वित्त मंत्रालय का होता है, और समस्त नोट नहीं होना चाहिए। एक रुपए का जो नोट होता है उसे भी वित्त मंत्रालय जारी करता है। बाकी आरबीआई दो रुपए, पांच रुपए, दस रुपए, बीस रुपए, पचास रुपए, सौ रुपए, दो सौ रुपए, पांच सौ रुपए, यहां तक के सारे पैसे जो है कि जारी कर चुकी है। ठीक, हजार दो हजार की भी की है। करेंसी नोट जारी करने के लिए वर्तमान में रिजर्व बैंक नोट प्रचालन की न्यूनतम निधि पद्धति को अपनाता है। बिल्कुल, आरबीआई आपके न्यूनतम निधि पद्धति को भी अपनाता है। तो पहला तो गलत हो गया, क्योंकि एक रुपए के नोट और सिक्कों को वित्त मंत्रालय जारी करता है, उस पर जो हस्ताक्षर होते हैं तो वित्त मंत्रालय का जो वित्त सचिव होता है, जो आईएएस रैंक का अधिकारी होता है, वो उस पर साइन करता है। क्लियर है बात। अब यहां पर मैं बात करता हूं कि जो न्यूनतम पद्धति का मतलब हो गया, जब आरबीआई के पास लगभग 200 करोड़ रुपए का जो है कि रिजर्व होना चाहिए। 200 करोड़ में अगर आप देखोगे तो 115 करोड़ रुपए का लगभग गोल्ड होना चाहिए इसके पास, और 85 करोड़ रुपए की लगभग फॉरेन करेंसी होनी चाहिए, तब जाके आरबीआई नई करेंसी को प्रिंट कर सकता है। ऐसा नहीं कि आरबीआई के पास मशीन लगी और जब मन किया तब जो है कि उसने पैसा छाप दिया। ऐसे तो क्या होगा, महंगाई भी बढ़ती जाएगी और ब्लैक मनी भी बढ़ती जाएगी, तो भारतीय अर्थव्यवस्था खत्म होने लगेगी। इसीलिए बहुत सारे नियम होते हैं, उनका पालन करते हुए जो है कि इसका तरीका अपनाया जाता है। तो यहां पर अगर आप देखोगे कि दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, क्योंकि हाँ न्यूनतम निधि पद्धति को अपनाया जाता है, लेकिन पहला क्यों गलत है वो भी मैंने आपको बता दिया। इन छोटे-छोटे पॉइंट्स को अगर ध्यान दोगे ना तो आप देखोगे कि आपके कॉन्सेप्ट भी सही होंगे, क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं आपको जो बता रहा हूं एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन के तौर पर और व्याख्या के तौर पर, साथ ही साथ आप प्रश्न को सॉल्व करने के तरीके सीख पा रहे होगे मेरे टेस्ट सीरीज करने के साथ साथ कि कहां कहां पे एक छोटे-छोटे शब्द से आंसर गलत हो जाते हैं जहां आप एग्जाम में ध्यान नहीं देते हो। यहां पर अगला प्रश्न है, चालू खाते में आय के उन स्रोतों को शामिल किया जाता है जिनके बदले में कोई भुगतान नहीं करना होता है। अब चालू खाते को सामान्यतः क्या कह दिया जाता है, अगर आप देखोगे ये राजस्व आय भी इसे कहा जाता है। राजस्व आय का मतलब हो गया जो रेवेन्यू होता है, इसमें ये इसका अन्य नाम है। जैसे अगर मान लो यहाँ पे टैक्स कलेक्शन हो रहा है राजस्व आय के रूप में, तो टैक्स के बदले में जो टैक्स से आय प्राप्त हो रही है उसके बदले में सरकार हमें कुछ भी नहीं देती है, ठीक है, तो ये भी सही है। पूंजी खाते में आय के उन स्रोतों को रखा जाता है जिनके बदले हमें भुगतान करना आवश्यक होता है, जिसे हम लोग पूंजीगत व्यय कहते हैं या पूंजीगत व्यय कहते हैं, भाई जो भी आप करोगे उसके बदले देना पड़ेगा। तो एक दो दोनों ही सही है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 की बात कर लेते हैं। प्रसाद योजना, ये भी बहुत चर्चा में रहती है। प्रसाद योजना पर्यटन मंत्रालय के द्वारा 2014-15 में चिन्हित तीर्थ स्थलों के समग्र विकास के उद्देश्य से तीर्थ यात्रा कायाकल्प आध्यात्मिक संवर्धन पर राष्ट्रीय मिशन का प्रारंभ किया गया। तो पहला तो सही हो जाएगा, पर्यटन मंत्रालय के द्वारा इसे शुरू किया गया। हालांकि इस योजना का नाम 2018 नहीं दोस्तों, बल्कि 2017 में बदल के तीर्थ यात्रा कायाकल्प आध्यात्मिक विरासत संवर्धन अभियान अर्थात प्रसाद कर दिया गया। तो पहले इस पर्यटन मंत्रालय ने इसे 2014-15 में जितने भी तीर्थ स्थल थे उनको चिन्हित किया और फिर वहां पे ये तीर्थ यात्रा को लेके कायाकल्प को लेके प्रोजेक्ट शुरू किया और 2017 में इसका नाम बदल के प्रसाद कर दिया गया। तो दूसरा तो गलत हो गया, पहला सही हो गया।
अब यहाँ पे अगले प्रश्न को देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ अर्थात इंडिया इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन की स्थापना सितंबर 1960 में की गई थी क्या? तो बिल्कुल 24 सितंबर 1960 में की गई थी। आगे कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ से प्राप्त ऋणों पर कोई ब्याज नहीं देना होता है तथा यह ऋण विश्व के निर्धन राष्ट्रों को ही उपलब्ध कराए जाते हैं। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट आपके सही हो जाएंगे आपके, अर्थात सी ऑप्शन। देखिए आईडीए क्या है, आप वर्ल्ड बैंक को जानते हैं, वर्ल्ड बैंक जो कि विश्व बैंक है, इसके पांच जो है कि ग्रुप्स होते हैं। इन्हीं पांच ग्रुपों को बना के ही वर्ल्ड बैंक कहा जाता है, जिसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट होता है MIGA, multilateral investment guarantee agency. फिर एक होता है आईबीआरडी जो कि ओरिजिनली वर्ल्ड बैंक ही कहा जाता है, international bank for reconstruction and development होता है। फिर तीसरा एक आता है आईडीए जो आप पढ़ रहे हो, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। फिर एक होता है आईएफसी, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, और एक होता है आपका आईसीएसआईडी। ये पांच प्रकार के बैंक मिलकर ही वर्ल्ड बैंक की संरचना का निर्माण करते हैं। दूसरा, ये जो आईडीए होता है ये सस्ते यानी कि गरीब राष्ट्रों को, जो एकदम निर्धन राष्ट्र है, जैसे अफ्रीकी देश हो गए, ओशिनियाई देश हो गए, ठीक है, ऐसे देशों को अपना आर्थिक विकास करने के लिए मतलब ऋण देता है और जिसपे कोई भी ब्याज नहीं लिया जाता है। अर्थात इसको हम कहते हैं उदार ऋण खिड़की भी कहते हैं। उदार ऋण खिड़की का मतलब एक ऐसा ऋण मिल रहा है जिसमें कोई ब्याज नहीं देना है आपको। तो यहां पर आप देखोगे दोनों स्टेटमेंट मेरे भाई सही हो गया। अब यहाँ पे अगले प्रश्न को देखते हैं। आरआरबी की बात कर रहा है, रीजनल रूरल बैंक यानी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। वर्तमान में 43 क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं जो कि 12 अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक द्वारा प्रायोजित हैं, स्पॉन्सर्ड हैं, पहला सही हो गया। दूसरा, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक सरकारी स्वामित्व वाले बैंक हैं क्योंकि बैंक का आधा हिस्सा केंद्र सरकार के पास होता है, यह भी सही हो गया। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के दो प्रमुख नियामक होते हैं, रेगुलेटरी बॉडीज दो होती हैं, एक तो आरबीआई होती है और दूसरा नाबार्ड। आरबीआई क्यों हो रही है? क्योंकि अगर आप देखोगे आरबीआई एक्ट में स्पष्ट लिखा है कि बैंकिंग रेगुलेशन 1949 के तहत कहा गया है जितनी भी वाणिज्यिक बैंक होती है उन सभी को रेगुलेट कौन करता है? आरबीआई। तो अभी आपने पढ़ा कि 43 जो क्षेत्रीय बैंक है उन्हें कौन रेगुलेट कर रहा है? वाणिज्यिक बैंक चला रहे हैं, मतलब 12 वाणिज्यिक बैंक चला रहे हैं, तो नो डाउट ये भी इसको रेगुलेट करेगी। दूसरा, अगर हम नाबार्ड की बात करते हैं तो नाबार्ड ग्रामीण विकास के लिए, ग्रामीण स्तर के विकास के लिए सर्वोच्च संस्था मानी जाती है। तो ग्रामीण स्तर पे कैसा विकास हो रहा है, कैसा नहीं हो रहा है, इन सबका रेगुलेशन नाबार्ड भी करेगा। इसीलिए इसके दो प्रमुख रेगुलेटरी बॉडीज हो गई, आरबीआई भी और नाबार्ड भी। तो ध्यान देना, ये मत सोचना कि बैंक है तो केवल आरबीआई रहेगा, नाबार्ड भी रहेगा, तो ये भी सही है। अब चौथे स्टेटमेंट की बात करें, प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक 2 अक्टूबर 1975 को स्थापित किया गया, बिल्कुल सही, जिसका मुख्यालय बिजनौर नहीं था दोस्तों, मुरादाबाद था। तो सबसे पहले हमारे यूपी के मुरादाबाद में स्थापित किया गया था, तो यहाँ पे डी वाला गलत हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपके उत्तर प्रदेश के बजट से संबंधित जो आपका आया हुआ है। उत्तर प्रदेश बजट 2024-25 के अनुसार कौन सा सही सुमेलित नहीं है? विभाग और आवंटन जो कि करोड़ों के रुपए में है। प्राथमिक शिक्षा को छिहत्तर हजार करोड़ रुपए दिए गए लगभग, ऊर्जा विभाग को लगभग सत्तावन हजार करोड़ रुपए दिए गए, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण को लगभग सत्ताईस हजार करोड़ रुपए दिए गए, लेकिन ग्रामीण विकास को दोस्तों तीस हजार करोड़ रुपए नहीं दिए गए हैं, बल्कि पच्चीस हजार चार सौ नौ करोड़ रुपए दिए गए, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न है, भारतीय कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड की स्थापना भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 के तहत 1999 में की गई थी क्या? नहीं। भारतीय कृषि बीमा जो कंपनियां हैं इनका जो एस्टैब्लिशमेंट हुआ वो भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 तो ठीक है, परंतु इनका जो एस्टैब्लिशमेंट हुआ था वो दिसंबर 2002 में किया गया था और इनका जो कारोबार था वो 2003 से शुरू कर दिया गया, तो 1999 में नहीं थी और इनका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, तो ये बिल्कुल सही है, तो दूसरा स्टेटमेंट सही हो जाएगा। अब आ जाइए प्रोटेम स्पीकर यानी पॉलिटी के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। प्रोटेम स्पीकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर लो भैया। नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को प्रोटेम स्पीकर के रूप में चुना जाता है। बिल्कुल, अगर वर्तमान में अगर हम बात करें कौन जो है कि इस बार 18वीं लोकसभा में थे, अभी मैंने कल ही घटनासार की करंट अफेयर्स में पढ़ा था, जिनका नाम था भर्तृहरि महताब। क्या नाम था? भर्तृहरि महताब था, जो कहां से थे? उड़ीसा से सांसद थे, ठीक है। तो प्रोटेम स्पीकर इनको बनाया गया, ठीक है, जिनका क्या काम था कि जो नए सदस्य आए हैं चुन के उनको शपथ दिला दो और उसके बाद हट जाओ। दूसरा, स्पीकर की अनुपस्थिति में वह सदन की कार्यवाही का संचालन करते हैं क्या? स्पीकर मतलब हो गया अध्यक्ष, तो अध्यक्ष अगर नहीं होगा तो उसकी जगह कौन काम करेगा? उपाध्यक्ष काम करेगा, न कि प्रोटेम स्पीकर। तो ये वाला गलत हो गया, केवल पहला स्टेटमेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा एक केंद्र राज्य विधायी संबंध निर्धारित करता है? तो यहां पे आप देखोगे स्टेटमेंट ए होगा, लेकिन भाग 11 होना चाहिए। भाग 11 में अनुच्छेद 245 से 255 के बीच में विधायी संबंधों की बात की गई है। अगर मैं प्रशासनिक संबंधों की बात करूं तो भाग 11 में 256 से लेकर 263 तक आपके प्रशासनिक संबंध दिए हुए हैं केंद्र और राज्यों के बीच में। अच्छा, अगर एक और सबसे इंपॉर्टेंट है जो 2021 में यूपीपीसीएस में पूछा गया था, वित्तीय संबंध, तो ये भाग 12 के अंतर्गत वर्णित है, 264 से लेकर 293 आर्टिकल तक है। कितने? 264 से 293 तक, और ये भाग 12 में वित्तीय संबंध वर्णित है। तो यहां पे तो हो जाएगा स्टेटमेंट ए ऑप्शन, लेकिन यहाँ पे भाग 11 कर लेना। अब यहाँ पे अगले प्रश्न को देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो भैया कौन सही नहीं है? अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है, बिल्कुल, क्योंकि सरकार लोकसभा में बैठती है न कि राज्यसभा में, इसीलिए ये स्टेटमेंट तो सही है। और एक बार अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए कम से कम 50 सदस्यों का समर्थन जरूरी है, यानी 50 सांसदों का आपके पास समर्थन होगा तभी आप सरकार के खिलाफ लोक अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हो।
अगला स्टेटमेंट दे रहा है, भारत का प्रधानमंत्री राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी अविश्वास प्रस्ताव पे अपना वोट दे सकता है क्या? बिल्कुल नहीं दे सकता। जब तक वो लोकसभा का सदस्य नहीं है तो वो बिल्कुल नहीं दे सकता। जैसे अगर आपको पता है इंदिरा गांधी जी, एच डी देवगौड़ा जी, डॉक्टर मनमोहन सिंह, ये लोग जब प्रधानमंत्री थे अपने अपने कार्यकाल में तो राज्यसभा के सांसद थे, राज्यसभा से सदस्य थे, और अगर उस दौरान इनकी सरकारों के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता तो ये as a member of parliament के तौर पे ये अपना मतदान नहीं दे सकते थे, क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में लाया जाता है जबकि ये लोग राज्यसभा के सदस्य थे। तो ये अंतर होता है। तो ये बेसिक बेसिक बातें आप जरा सीखते चलो और क्वेश्चन को पकड़ने और सॉल्व करने के तरीके को सीखते चलो, नहीं तो एग्जाम में आपको बेनिफिट नहीं हो पाएगा, टेस्ट सीरीज करने का कोई फायदा नहीं निकलेगा। टेस्ट सीरीज को रिवीजन कैसे करना है 3 से 4 बार, इसके लिए भी मैंने एक अलग से डिटेल्ड वीडियो बना दी है कि मैं किस तरीके से फॉलो करता हूं अपने रूटीन को टेस्ट सीरीज को रिवीजन करने के लिए। उसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे बायो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसे जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे केवल पहला स्टेटमेंट सही हुआ, इसीलिए केवल ए ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, वह रिट जो किसी व्यक्ति के विरुद्ध जारी की जाती है और जो किसी लोक पद को अवैध रूप से धारण किया होता है, यानी उससे पूछा जाता है कि आप किस अधिकार से बैठे हो इस सरकारी पद पे, तो अधिकार परीक्षा हो गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार जब कोई व्यक्ति स्वेच्छा से किसी विदेशी राज्य का नागरिक हो जाता है तो उसकी नागरिकता तो स्वतः समाप्त हो जाती है, लेकिन यह प्रावधान आपके आर्टिकल नंबर 9 में लिखा हुआ है। किसमें लिखा हुआ है? आर्टिकल नंबर 9। अगर मैं नागरिकता की बात करूं दोस्तों तो भाग 2 में इसका वर्णन है और अनुच्छेद 5 से 11 के बीच में इसका वर्णन किया गया है। तो उसी आर्टिकल 9 में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति विदेशी राज्यों की या किसी दूसरे देश की सदस्यता ले लेता है तो उसकी भारत की नागरिकता रद्द हो जाती है स्वतः। और अनुच्छेद 11 की बात करें तो अनुच्छेद 11 के अंतर्गत संसद को यह शक्ति दी गई है कि वो नागरिकता अधिनियम जैसे कई सारे विधान बना सकती है। अगला प्रश्न आपका है, किस दशक में भारत की कुल नगरीय जनसंख्या की वृद्धि कुल ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर से अधिक थी? यानी कौन सा ऐसा दशक था जब नगरों पे वृद्धि ज्यादा हुई ग्रामीण की अपेक्षा? तो 2001 से 2011 के दौरान ग्रामीण में जो है कि वृद्धि हुई थी मात्र 12.22%, जबकि शहरों में अगर आप देखोगे तो लगभग जो वृद्धि हुई थी वो हो गई थी 31.8% के आसपास। अगला प्रश्न है, थॉट्स ऑन पाकिस्तान, ये जो पुस्तक है दोस्तों किसकी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की है, जो 1941 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है, और इंग्लिश में लिखी गई थी थॉट्स ऑन पाकिस्तान। अगला प्रश्न आपका है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें जनघनत्व तो सबसे कम है? तो सबसे कम यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग कह रहा है। अगर हम देखें तो बिहार में 1106 जनघनत्व है, उत्तर प्रदेश में 829 है, केरल में 860 है, तमिलनाडु में 555 है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। वायकॉम सत्याग्रह के बारे में कौन सा सही है? देखिए वायकॉम सत्याग्रह ये त्रावणकोर में शुरू हुआ था केरल में, और ये कब शुरू हुआ था? मार्च उन्नीस सौ में शुरू हुआ था। यह केरल में नमक कर के खिलाफ था? बिल्कुल नहीं, ये नमक कर के खिलाफ नहीं था, बल्कि छुआछूत के खिलाफ था। जो ब्राह्मणवादी समुदाय था, जो छुआछूत फैलाता था इझवा जनजाति के लोगों के साथ, तो उनके खिलाफ ये किया गया था। नमक कर से इसका कोई भी संबंध नहीं था। हालांकि इस आंदोलन में गांधी जी भी शामिल हुए थे और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे दोस्तों, उनके अगर आप नाम सुनेंगे तो वो हैं के कलप्पन, ठीक है, के कलप्पन महोदय थे। फिर उसके बाद के पी के पी केशव मेनन भी थे इसमें, ठीक है, और दूसरे एक थे आपके टी के माधवन। तो ये तीन चार लोग प्रमुख रूप से इसके नेतृत्व करता थे और गांधी जी भी इसमें शामिल हुए थे। तो यहाँ पे सही स्टेटमेंट केवल पहला हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पूंजी निर्माण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? बचत अपने आप में स्वतः पूंजी निर्माण करती है क्या? बिल्कुल नहीं। अगर आपने बचत चावल के डिब्बे में कर रखी है, दाल के डिब्बे में कर रखी है हजार पांच सौ के नोट, तो वो कहां से नई नई कैपिटल बनाएगा, नए पैसे कैसे बनेंगे? उससे तो नहीं बन सकते। जब आप उसे वित्तीय संस्थानों, बैंकों में जमा करोगे तो आपको ब्याज मिलेगा, तो आपको कहीं ना कहीं पूंजी निर्माण हो रहा है। या फिर जो निवेशक होते हैं, जो इन्वेस्टर होते हैं, जब वो बैंकों से लोन लेके नई नई कंपनी इंडस्ट्री में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, तब जाके नए लोगों को रोजगार मिलता है, नया प्रोडक्शन होता है, ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ सर्कुलेट होती है। तो हम कहते हैं कि बचत पूंजी निर्माण कर रही है, लेकिन अपने आप नहीं कर पाएगी वो। तो पहला तो गलत हो गया। पूंजी निर्माण की प्रक्रिया में बचतों और वित्तीय संस्थाओं की प्रभाविता पर निर्भर करती है। मैंने यही तो कहा कि अगर आप बचत चावल और दाल के डिब्बे में कर रहे हो तो वो कोई प्रकार की पूंजी निर्माण नहीं कर पाएगी, लेकिन अगर आप वही बचत वित्तीय संस्थानों में अगर रख रहे हो, जैसे कि बैंक वगैरह में अगर सबमिट कर रहे हो, तो वहां उसका बेनिफिट मिलेगा। तो ये हो जाएगा, केवल दूसरा सही होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा एक आर्थिक विकास का प्रमुख कारक नहीं है? तो देखिए, पूंजी का संचय करना, तकनीकी सुधार करना, श्रम विभाजन करना, इन सभी से इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्रभावित होता है, लेकिन नौकरशाह इसमें कोई भी भूमिका नहीं निभाता है। अब यहां पर अगर आप देखोगे, भारत में थोक मूल्य सूचकांक यानी डब्ल्यूपीआई, जो मैंने आपको पढ़ाया है घटना चक्र में भी और इकोनॉमिक्स की भी सीरीज में, यहां पर आंकड़े कौन जारी करता है? डब्ल्यूपीआई की अगर मैं बात करूं, होलसेल प्राइस इंडेक्स, तो इसमें केवल और केवल गुड्स को शामिल किया जाता है। किसको शामिल किया जाता है? केवल गुड्स को शामिल किया जाता है। और इसके जो आंकड़े जारी करता है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय जारी करता है, जिसके अंतर्गत एक सबसे छोटा विभाग आता है डी पी I I T, इसके द्वारा ही इसके आंकड़े जारी किए जाते हैं। अगला प्रश्न है आपका, विश्व सामाजिक संरक्षण रिपोर्ट ये कौन जारी करता है? तो ये आईएलओ जारी करता है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, जिसका गठन 1919 में ही कर लिया गया था। निम्न में से प्राकृतिक रेशम का एक प्रमुख घटक कौन सा है? तो भाई जो प्राकृतिक रेशम है, हर एक वनस्पति को नाइट्रोजन जरूरी तौर पे चाहिए होता है, नाइट्रोजन एक इंपॉर्टेंट घटक होता है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, पीएम पोषण योजना के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? यहां देखेंगे वर्ष 2021 में एमडीएम यानी कि मिड डे मील भोज योजना जिसे हम कहते हैं, मध्याह्न भोजन योजना को पीएम पोषण योजना में पुनर्नामित किया गया 2021 में, बिल्कुल सही। अच्छा, एमडीएम को मैं बता दूं कि ये उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू की गई थी। इसे पांच वर्ष की शुरुआती अवधि 2021-22 से लेकर 25-26 के लिए लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पर दोनों ही कथन सही हैं। पूछ रहा है आपसे गलत कथन, तो भाई ना तो एक गलत है ना ही दूसरा गलत है। अगला प्रश्न है, सतत विकास लक्ष्यों में से कौन सा एक असमानताओं में कमी लाने से संबंधित है? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 10, एसडीजी 10 वाला हो जाएगा। ये कई बार लगातार ये क्रोनोलॉजी में पूछा जा रहा है, आपके यूपीपीएससी में तीन बार लगातार आ चुका है। अगर हम एसडीजी 15 की बात करेंगे तो लाइफ ऑन लैंड यानी कि जमीन पर जो जीवन है उससे संबंधित है। अगर एसडीजी 14 की बात करेंगे तो लाइफ बिलो वाटर अर्थात कि पानी के नीचे जो है कि जीवन की बात करेंगे। और एसडीजी 13 की बात करेंगे तो क्लाइमेटिक एक्शन के बारे में बात की जाएगी, जलवायु क्रिया के बारे में हम बात करेंगे। अगले प्रश्न को देखते हैं 46 नंबर पे, यहाँ पे व्यक्ति हैं और इनका संबंध, जैसे एम एस स्वामीनाथन जी की बात करेंगे तो ये हरित क्रांति से संबंधित हो गए। एल के झा जी की बात करेंगे तो ये आर्थिक प्रशासन सुधार से संबंधित हो गए। वर्गीज कुरियन जी की बात करेंगे तो दुग्ध उत्पादन से संबंधित हो गए। और मोरारजी देसाई जी की बात करेंगे तो ये आपके बैंकों पर सामाजिक नियंत्रण से संबंधित है, इसीलिए बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध खनिज तेल क्षेत्र पेगुयोमा, ये जो पेगुयोमा ये कहाँ का है खनिज तेल का क्षेत्र? ये म्यांमार का है। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए, जनसंख्या के आधार पर इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित करो। आरोही क्रम का मतलब क्या होता है? कम से ज्यादा की ओर जाना। तो पहले हम जनसंख्या लिख लेते हैं। जैसे लखनऊ की अगर जनसंख्या की बात करेंगे तो पैंतालीस लाख नवासी हजार आठ सौ अड़तीस है, जनगणना 2011 के अनुसार हम बता रहे हैं। गाजियाबाद की बात करेंगे तो छियालीस लाख इक्यासी हजार छह सौ पैंतालीस हो जाएगी। और वाराणसी की अगर हम बात करेंगे तो लगभग छत्तीस छत्तीस लाख छिहत्तर हजार आठ सौ इकतालीस हो गए। कानपुर की बात करेंगे तो पैंतालीस लाख इक्यासी हजार दो सौ अड़सठ। तो इस आधार पे जब आप देखोगे तो आपका डी ऑप्शन से हो जाएगा चार एक दो तीन। सबसे कम वाराणसी की है, फिर उससे अधिक कानपुर की, फिर थोड़ी सी अधिक आपकी गाजियाबाद की हो जाएगी। नहीं, गाजियाबाद की कैसे होगी दोस्तों, गाजियाबाद नहीं होगा, लखनऊ होगा, फिर उसके बाद गाजियाबाद। तो यहाँ पे इस तरीके से कोई भी कूट नहीं दिया गया है, ठीक है। बाकी मैंने जनसंख्या लिख दी है तो ये याद रख लेना। जनगणना 2011 के अनुसार कौन से राज्यों का लिंगानुपात सर्वाधिक है? तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट दिए गए हैं ऑप्शन, उनके अनुसार अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का है नौ सौ इक्यानवे, ओडिशा की 979, अगर हम गुजरात की बात करें तो 919 और एमपी की बात करेंगे तो 931। तो दिए गए ऑप्शन में सबसे अधिक जो लिंगानुपात है वो छत्तीसगढ़ का है। हालांकि यूनिवर्सली अगर आप देखोगे तो सबसे अधिक लिंगानुपात आपको कहाँ का मिलेगा? केरल का मिलेगा।
अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में स्त्री साक्षरता की दृष्टि से केरल के बाद दूसरा स्थान किसका है? तो मैं यहाँ पे कुछ सीक्वेंस लिख देता हूँ, हालांकि इसका ऑप्शन मिजोरम हो जाएगा यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। केरल की अगर हम बात करते हैं तो केरल में होता है दोस्तों 92.1 प्रतिशत, मिजोरम की बात करते हैं तो 89.3 प्रतिशत, फिर थर्ड नंबर पे आता है आपका लक्षद्वीप, थर्ड नंबर पे आता है लक्षद्वीप जो कि 87.9 प्रतिशत होता है। चौथे नंबर पे आता है आपका गोवा, गोवा में 84.7 प्रतिशत, और पांचवें नंबर पे आता है आपका त्रिपुरा, त्रिपुरा में होती है 82.7 प्रतिशत। ये केवल और केवल महिलाओं की साक्षरता से संबंधित है प्रतिशत में। अगला प्रश्न है आईयूसीएन के बारे में। आईयूसीएन जो कि रेड लिस्ट जारी करता है, यह विश्व का सबसे पुराना और सबसे बड़ा वैश्विक नेट, पर्यावरण नेटवर्क है। तो पहला कथन तो सही हो गया भैया, लेकिन यह संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है क्योंकि यूएन के जो छह अंग हैं उनमें यह शामिल नहीं है। हालांकि ये क्या है, तो ये यूएन महासभा, ध्यान समझना, यूएन महासभा का पर्यवेक्षक दर्जा प्राप्त बॉडी है, यानी कि पर्यवेक्षक दर्जा प्राप्त ऑर्गन है, अंग है, लेकिन यूएन का अंग नहीं है जिसमें छह सदस्य होते हैं, छह अंग होते हैं। तो ये वाला गलत हो जाएगा, केवल पहला ही सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन से एक राष्ट्रीय उद्यान है जहां पर कश्मीरी स्टैग यानी हंगुल पाया जाता है? तो देखिए आपका सही आंसर हो जाएगा दाचीगम। दाचीगम कहां पे? जम्मू कश्मीर में। हालांकि जिम कार्बेट की बात करेंगे तो उत्तराखंड में, काजीरंगा की बात करेंगे तो असम में है। अगला प्रश्न है 53, निम्नलिखित में से कौन लोटिक परितंत्र के उदाहरण है? तो लोटिक का मतलब क्या होता है, पहले तो ये समझ लो। लोटिक का मतलब होता है जब गतिशील अवस्था में कोई भी वाटर बॉडीज रहती है। और एक होता है आपका लैंटिक। लैंटिक का मतलब क्या होता है, जब स्थिर अवस्था में रहती है। तो यहाँ लोटिक पूछ रहा है अर्थात गतिशील अवस्था को पूछ रहा है। तो देखिए नदियां गतिशील होती हैं, धाराएं जिनको हम स्ट्रीम कह देते हैं समुद्र वगैरह में, ये भी गतिशील होती है। तालाब आपका गतिशील नहीं होता क्योंकि ये चारों तरफ से घिरा हुआ होता है। झीलों की बात करें तो झील भी आपकी क्या होती है, घिरी हुई होती है। जैसे नैनीताल में आप देख लो, नैनीताल झील हो गई, बहुत सारी झीलें होती है ना, तो ये सब घिरे हुई होती हैं। तो यहाँ पे लोटिक की अगर हम बात करें तो एक और तीन दोनों हो जाएंगे। और लैंटिक में कौन कौन सा आएगा, तालाब और झीलें हो जाएंगी। अच्छा, लोटिक में और कौन सा आएगा, समुद्र, नदियां, धाराएं, नहरें। नहरें भी देखो चल सकती है ना, नहरें भी तो उसी में आएंगी, तो ये हो जाएगा। अब यहाँ पे अगले प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक औद्योगिक संस्थान लखनऊ में अवस्थित नहीं है? देखो उत्तर प्रदेश औद्योगिक सहकारी संघ यानी यूपी का लखनऊ में है। प्रादेशिक औद्योगिक व पूंजी निवेश निगम पिकअप भवन, जो आपने कई बार सुना होगा, यूपी ट्रिपल एस सी अधीनस्थ जो सेवा आयोग है उसका भी हेडक्वार्टर वहीं पे है। कई सारे लोग जब बच्चे अपना धरना प्रदर्शन करने आते हैं तो पिकअप भवन पे जाते हैं, तो वो भी लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड, यह भी लखनऊ में है।
लेकिन आपका जो सी वाला ऑप्शन है कि राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड, ये आपके कानपुर में स्थित है, इसलिए सी वाला यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पक्षी विहार कहाँ पर है? कन्नौज में स्थित है। और उसका क्या नाम है, नाम भी पता होना चाहिए ना, लाख बहोसी पक्षी विहार। अब जब आपको बड़ा वाला पता है तो सबसे छोटा भी पता होना चाहिए। तो सबसे छोटा आपको देखने को मिलेगा एटा में, और उसका नाम क्या मिलेगा? पटना पक्षी विहार, जो कि सबसे छोटा माना जाता है उत्तर का, उत्तर प्रदेश का। जी हाँ, पटना बिहार की राजधानी, एटा में एक नाम है पटना पक्षी विहार का। अगला प्रश्न है, जनजातियां और उनकी विशेषता, और यहाँ सही सुमेलित पूछ रहा है। थारू जनजाति बजहर उत्सव को मनाती है, माहीगीर जनजाति इस्लाम धर्म को मानती है, खरवार जनजाति कर्मा नृत्य करती है। तो तीनों ही यहाँ पर सही है। अच्छा, माहीगीर जनजाति की बात करें तो ये आपको बिजनौर में देखने को मिलेगी। खरवार जनजाति की बात करेंगे तो ये आपको सोनभद्र में देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न यहाँ पे मेले या उत्सव और इनके जनपद से मिलान करने के बारे में पूछा जा रहा है। जैसे कैलाश मेले की बात करेंगे तो कैलाश मेला आपका आगरा में लगता है, सोरो मेले की बात करेंगे तो कासगंज में लगेगा, ढाई घाट का मेला शाहजहांपुर में, और परिक्रमा मेला आपके अयोध्या में लगता है। अर्थात सी ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं, 58 नंबर का। यहाँ पर पूछा जा रहा है, भारतीय संसद के द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया था। कब पारित किया गया था? तो 11 दिसंबर 2002 को पारित किया गया था। और इसी के साथ ही साथ मैं आपसे यह भी बता दूं कि 22 मई को आपका जैव विविधता दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है। कब किया जाता है? 22 मई को। और 2024 में जो सेलिब्रेट किया गया है उसकी जो थीम होगी, उसकी थीम का सिंपल नाम है कि योजना का हिस्सा बने, योजना का हिस्सा बने। अगले प्रश्न को देखते हैं, वर्ष 1980 में कुल कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? हालांकि दो बार राष्ट्रीयकरण हुआ। अगर हम बात करें पहली बार, जो पहली बार राष्ट्रीयकरण हुआ था वो हुआ था 1969 में, और उस समय 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था जो कि चौथी पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। और उस समय भी इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी चौथी पंचवर्षीय योजना में। लेकिन यहाँ 1980 का पूछ रहा है तो 1980 में आपकी छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था जो छठी पंचवर्षीय योजना से संबंधित है, और उस समय भी आपकी इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान ये आपके हैदराबाद में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? देखिए हाथी गुम्फा अभिलेख की बात करें, हाथी गुम्फा की बात करें तो ये ओडिशा में हो गया। बाघ गुफा की बात करेंगे तो एमपी में हो जाएगा। एलोरा गुफा की बात करेंगे तो महाराष्ट्र में हो जाएगा। लेकिन नागार्जुन पहाड़ियां दोस्तों आंध्र प्रदेश में नहीं है, बल्कि ये कहाँ पे है? बिहार में, क्योंकि ये वही नागार्जुन पहाड़ियां हैं जो अशोक के पोते दशरथ ने आजीवक संप्रदाय के ऋषियों मुनियों को दान दे दी थी बनवा के। तो नागार्जुन पहाड़ी कहाँ पे? बिहार में है। अच्छा, अशोक ने भी तो आजीवक संप्रदाय को चार जो है कि अलग अलग झोपड़ियां दी थी, जिसमें सुदामा थी, कर्ण चौपड़ थी, विश्व झोपड़ी थी और एक और थी, उसका नाम कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आप लोग।
वीडियो कैसी लग रही है दोस्तों, कमेंट सेक्शन में अपनी जरूर क्वेरीज पूछ सकते हैं, साथ ही साथ अपना फीडबैक भी दे सकते हैं कि और इसमें क्या अपडेट करना चाहिए, किस और तरीके से हम आपको टेस्ट पेपर कराएं जिससे आपको अधिक से अधिक रिवाइज हो। हालांकि मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूं कि हर एक प्रश्न पे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जो कॉन्सेप्ट है, वो आपको समझाते हुए चलूँ। कोई जल्दीबाजी नहीं, आराम आराम से सारे पेपर हम कर लेंगे। अगला प्रश्न है आपका ग्रंथ या पुस्तक और उसके लेखक। जैसे अनवार सुहाइली की बात करेंगे अबुल फजल ने लिखी, आलमगीर नामा की बात करेंगे तो मोहम्मद कासिम ने लिखी, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने, बादशाह नामा अब्दुल हमीद लाहौरी ने लिखी है, यानी सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा एक बुद्ध काल का सबसे बड़ा तथा शक्तिशाली गणराज्य था? तो उसका नाम हो जाएगा लिच्छवी। जबकि अगर आप देखोगे मगध, अवंती, कोसल और एक और नाम लिख लो वत्स, ये चारों ही बुद्ध काल के दौरान सबसे शक्तिशाली राजतंत्र थे। क्या थे दोस्तों ये सब? राजतंत्र थे। जबकि गणतंत्र कौन था? लिच्छवी था, मल्ल था, कुशीनारा, ये सभी थे। अगला प्रश्न है आपका 64, जैन धर्म में संलेखना से क्या तात्पर्य है? तो संलेखना का मतलब होता है जब हम शरीर को त्यागते हैं, अर्थात उपवास के द्वारा हम शरीर को त्यागते हैं और इसी को दूसरी भाषा में संथारा भी कह देते हैं। अगला प्रश्न है, फवाद उल फुवाद नामक पुस्तक शेख निजामुद्दीन औलिया की शिक्षाओं और वार्तालाप का विवरण है। इस पुस्तक का जो संकलन किया था अमीर हसन सिजजी ने किया था। अगला प्रश्न है, किस एक का निर्माण इल्तुतमिश ने नहीं कराया? देखिए सुल्तानगढ़ी का कराया, अतरकिन का दरवाजा ही बनवाया और बदायूं की जामा मस्जिद भी। लेकिन अलाई दरवाजे की बात करेंगे तो 1311 में अलाउद्दीन खिलजी ने इसका निर्माण कराया था, तो सी ऑप्शन हो जाएगा जो इल्तुतमिश ने इसका निर्माण नहीं कराया। अगला प्रश्न है, कालक्रम की दृष्टि से घटनाओं में से कौन सी अंतिम थी? देखिए होम रूल लीग आंदोलन शुरू किया गया था आपके 1916 में, मोपला विद्रोह आपके केरल में हुआ था 1921 में, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई। यहां पूछ रहा अंतिम घटना, तो मोपला विद्रोह हो जाएगा जो किसानों के विरुद्ध, मतलब किसानों ने जमींदारों के विरुद्ध किया था केरल में। अब यहाँ अगला प्रश्न आप देखोगे, दार्शनिक है और उनके दर्शन, यह भी प्रश्न अभी पिछली बार ही पूछा था यूपीपीसीएस में। रामानुज का जो दर्शन है वो विशिष्टाद्वैत है, माधवाचार्य का जो है वो आपका द्वैत हो जाएगा, निम्बार्क का द्वैताद्वैत हो जाएगा और वल्लभाचार्य का आपका शुद्धाद्वैत हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे स्थानीय पवन और देश और कौन सी सही सुमेलित नहीं है। अगर मैं सामल की ही बात कर लूं तो सामल दोस्तों सऊदी अरब में नहीं चलती, बल्कि मेसोपोटामिया की घाटी वगैरह, इराक, फारस की खाड़ी की ओर बहती है, जबकि सऊदी अरब तो जस्ट इसके अपोजिट हो जाएगा। भाई अगर आप गूगल मैप मतलब मैप में देखोगे एटलस में, तो सऊदी अरब और इराक के बीच में तो फारस की खाड़ी बहती है ना, तो फारस की खाड़ी के पीछे साइड में यानी पश्चिमी साइड में अरब सागर है, जबकि ये क्या होता है मेसोपोटामिया, इराक और फारस की खाड़ी की तरफ बहती है, इसीलिए सामल गलत हो गई। जबकि ब्लैक रोलर उत्तरी अमेरिका में, लेवेंटर स्पेन में, हबूब सूडान में, ये सही है सभी।
अगला प्रश्न है, जापान का सबसे बड़ा मैदान क्वांटो ये किस द्वीप पर पाया जाता है? तो सबसे बड़ा जो द्वीप है होन्सु, वहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न है आपके लदांग से संबंधित, क्या लिखना है लदांग में? मलेशिया का टिन उत्पादक क्षेत्र है क्या? नहीं। तो देखिए इंडोनेशिया और मलेशिया में स्थानांतरित कृषि जो झूम खेती होती है उसे ही कहा जाता है लदांग। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? मेसेटा का पठार फ्रांस में स्थित है क्या? भैया मेसेटा का पठार फ्रांस में नहीं है, बल्कि ये स्पेन और पुर्तगाल, किसके किसके बीच में? स्पेन और पुर्तगाल के बीच में विस्तारित है, तो पहला गलत हो गया। हाँ, पेरिनिस पर्वत की बात करें तो फ्रांस और स्पेन के बीच में स्थित है, और यहीं पर एक देश भी है, एंडोरा नाम का एक देश है जो लैंडलॉक्ड है। जब मैंने यूरोपीय देश की मैपिंग कराई थी आपको तो मैंने बताया था कि पेरिनिस पर्वत पे ही फ्रांस और स्पेन के बीच में घिरा हुआ एक देश का नाम है जिसका नाम क्या होता है? एंडोरा पर्वत, मतलब एंडोरा देश एक होता है। तो यहां पर आपका कौन सा सही हो गया? दूसरा वाला सही हो गया, पहला वाला गलत हो गया। अगला प्रश्न है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? झील के बारे में पूछ रहा है, मराकाइबो झील के बारे में पूछ रहा है, तो ये वेनेजुएला में है। बालखस झील की बात करें तो ईरान में नहीं है, बल्कि यहां पर आप देखोगे इसका उत्तर हो जाएगा कजाकिस्तान। लेडेजोस्काय हो जाएगा रूस में, और मिशिगन आपके संयुक्त राज्य अमेरिका में है, तो इसलिए बी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दिनों किसे डंका शाह के नाम से जाना जाता था? तो मोहम्मद मतलब मौलवी अहमदुल्ला शाह जी को जाना जाता था, और ये फैजाबाद में, मतलब फैजाबाद में ये नेतृत्व करता थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। चलिए अगला प्रश्न है, ब्रिटिश सरकार के द्वारा दामिन एक को, दामिन एक को का निर्माण किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया था? संथाल के लिए किया गया था। जो संथालों का विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन से पहले, याद होगा, ठीक है, नहीं संथालों का विद्रोह नहीं था, वो तो सन्यासी विद्रोह था, ठीक, वो और अलग, हाँ संथाल था, सॉरी बार बार देखिए मिस्टेक हो रहा है, अठारह सौ पचपन से छप्पन के बीच में हुआ था ना, ठीक है, संथाल विद्रोह। तो इसमें क्या था, अंग्रेजों को जो है कि झुकना पड़ा संथालों के सामने, और इन्होंने तो इन्होंने क्या किया, संथाल समूह को बसाने के लिए उनकी कृषि भूमि को उपलब्ध कराया और उनके लिए स्थायी निवास की व्यवस्था भी की थी। तो ये संथालों के लिए था। क्लियर हो गई बात? चलिए भैया आगे करें। अब यहाँ पे आगे देख लेते हैं हम लोग, सोलहवीं शताब्दी की संस्कृत रचना ब्रज भक्त विलास, ब्रज भक्ति विलास के लेखक कौन है? तो ये नारायण भट्ट हैं, और ये लगभग जो है कि सोलहवीं शताब्दी के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, बारहवीं सदी के आसपास इस्लामिक दुनिया के विभिन्न हिस्सों में सूफी सिलसिलों का रूप निर्धारण आरंभ हुआ, जो प्रकट करता है किस चीज को? गुरु और शिष्य के बीच निरंतर संपर्क था, यानी पीर मुरीद परंपरा थी, पीर मतलब गुरु और मुरीद मतलब शिष्य। फिर पैगंबर मोहम्मद की अविच्छिन्न आध्यात्मिक वंशावली थी, यह भी सही बात है। और भक्तों की ओर आध्यात्मिक शक्ति और आशीष का हस्तांतरण था, यह भी सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन, तीनों आपके सही हो जाएंगे। अगला प्रश्न है आपके, ऋग्वेद के दसवें मंडल में निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत विवाह समारोह पर प्रकाश डालता है? तो दसवें मंडल में जो सूर्य सूक्त है ये विवाह समारोह पर और उनकी सभी पद्धतियों पर प्रकाश डालता है।
अगला प्रश्न है आपका 79, भारत में निम्नलिखित ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों का कालक्रम बताइए। तो देखिए इसमें अगर आप देखोगे कायथा संस्कृति को अगर आप देखोगे तो 2450 से लेके 1700 ईसा पूर्व तक थी ये, ठीक। अगर हम आहाड़ की बात करेंगे तो 2800 से लेके 1500 ईसा पूर्व तक थी। जोरवे की बात करेंगे ये तो 1500 से लेके 900 ईसा पूर्व तक थी। और मालवा की बात करेंगे तो 1900 से लेके 1400 ईसा पूर्व तक थी। तो ये अब आपको देखना है कि जो सबसे ज्यादा नंबर है ना वही सबसे पुरानी होगी और धीरे धीरे जहां पे सबसे कम नंबर है वो सबसे नई होगी। जैसे जोरवे देखोगे 1500 से लेके 900 तक के आसपास आ गई, तो ये ए ऑप्शन हो जाएगा आपका, यही सबसे कम है, यानी कि ये ईसा पूर्व की ओर खत्म हो रही थी और फिर ईसवी में इसको एंट्री करनी थी। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में कहां पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया? तो मसूलीपट्टनम में किया था। और मसूलीपट्टनम को कई बार मछलीपट्टनम भी ऑप्शन आ जाता है, और ये 1611 में किया था। फिर उसके बाद इन्होंने 1613 में सूरत में अपनी एक नई कोठी खोली थी, जिसको इन्होंने परमानेंट कोठी के रूप में नाम दिया था। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकारों का उद्भव एक प्रमुख विशेषता थी और अगस्त 1942 में बलिया में इस तरह की समानांतर सरकार का नेतृत्वकर्ता कौन था? तो चित्तू पांडे जी थे। कौन थे दोस्तों? चित्तू पांडे जी थे। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सही नहीं है आपका? देखिए स्थाविर जैनों का एक संप्रदाय, ये गलत है, ये आपके बौद्धों का था, ठीक है, बौद्ध धर्म से संबंधित था, स्थाविर या थेरवाद जिसे हम कह सकते हैं। ये दूसरी बौद्ध संगति जब हो रही थी तब ये मामला उभर के आया था और ये परिवर्तन के विरोधी थे, परिवर्तनवाद के विरोधी थे। अब इसकी बात करें, ये निकाय ग्रंथ बौद्ध धर्म से संबद्ध है, ये बिल्कुल सही है। आरंभिक बौद्ध ग्रंथ की पाली भाषा में लिखे गए थे, ये भी सही है। महावीर ने अपने प्रवचन अर्धमागधी में दिए थे, ये भी सही है, लेकिन ये जैनों से संबंधित नहीं है। राजपूत काल के बारे में बात करेंगे जो 650 से 1000 ईस्वी के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए इस दौरान सामंतवाद का विकास हुआ था और सामंतवाद के विकास से व्यापार वाणिज्य में कमी होने लगी, मतलब व्यापार वगैरह और जो वाणिज्य वगैरह थे इन सभी में हमारी कमी होती है, वृद्धि नहीं होती है, जिसका परिणाम ये होता है कि स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन समाप्त हुआ और विदेशी व्यापार में भी कमी आने लगती है। इसका मतलब है कि बी वाला गलत हो जाएगा, वृद्धि नहीं होगी बल्कि कमी आएगी। अब यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हिमालय की निम्नलिखित में से किस श्रेणी में अल्पाइन चारागाह पाया जाता है? हिमालय की निम्नलिखित में से किस श्रेणी में अल्पाइन चारागाह पाया जाता है? तो ये आपकी हो जाएगी मध्य हिमालय में। मध्य हिमालय को ही हम लघु हिमालय कहते हैं। जैसे अगर आप उदाहरण के तौर पे देखोगे तो गुलमर्ग हो गया या फिर सोनमर्ग हो गया, ये सभी जम्मू कश्मीर में जो पाए जाते हैं। या अगर आप उत्तराखंड में अगर आप देखोगे तो उत्तराखंड में आपको बुग्याल देखने को मिलेगा, पयार देखने को मिलेगा। तो इस तरीके की चीजें हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? देखिए दर्रा और नदी की बात करेंगे, जोजिला जो दर्रा है इसका निर्माण आपके सिंधु नदी से हुआ है और सिपकिला दर्रा का निर्माण आपके सतलज नदी से हुआ है, तो इसलिए दोनों ही अपोजिट लिखे यानी गलत है। जबकि जेलेपला की बात करेंगे जो कि सिक्किम में ये तिस्ता नदी के निर्माण से हुआ है, तो केवल तीसरा सही है। अगला प्रश्न, उनकी लंबाई के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। जैसे पंजाब हिमालय, पंजाब हिमालय की अगर हम लेंथ की बात करें तो लगभग ये 560 किलोमीटर के बीच में है। कुमायूं हिमालय की बात करेंगे तो 320 किलोमीटर के बीच में है।
नेपाल हिमालय 800 किलोमीटर के बीच में है और असम हिमालय आपके 720 किलोमीटर के बीच में है, इसलिए आपका सेकंड ऑप्शन सी हो जाएगा 2 1 4 3। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी मैकाल पठार से नहीं निकलती? देखिए महानदी भी निकलती है, अमरकंटक भी निकलती है, सोन नदी भी निकलती है, लेकिन ताप्ती नदी की बात करेंगे दोस्तों तो ये आपके एमपी के अंतर्गत, एमपी के अंतर्गत एक बैतुल नाम की जगह होती है, जिला है, वहीं से ये निकलती है, मुल्ताई नामक स्थान है वहां पे। बाकी सारी नदियां मैकाल पठार के जो अमरकंटक है सर्वोच्च चोटी, वहां से निकलती है। अगला प्रश्न है, अनाईमुडी चोटी तीन पहाड़ियों का केंद्र बिंदु है और कौन इसमें सम्मिलित नहीं है? देखिए अनाईमुडी चोटी की अगर हम बात करें तो इसके उत्तर में मिलेगी अन्नामलाई पहाड़ी, साउथ में मिलेगी कार्डमम पहाड़ी, नॉर्थ ईस्ट में मिलेगी पालनी पहाड़ी, लेकिन नागरकोइल पहाड़ी इसमें नहीं मिलती क्योंकि ये तमिलनाडु के अंतर्गत तो आती है लेकिन अन्नामलाई या अनाईमुडी से जुड़ी हुई नहीं है। अगला प्रश्न है आपका, नया बॉम्ब, नया जनसंख्या बॉम्ब यानी न्यू पॉपुलेशन बॉम्ब क्या होता है? तीसरी दुनिया में शीघ्रता से बढ़ रही नगरों की जनसंख्या, नगरों की जो जनसंख्या लगातार बढ़ रही है तीसरी दुनिया के देशों में, जैसे उसमें भारत भी आपके शामिल है, अर्ध विकसित या अल्प विकसित या विकासशील देश इसमें शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की शुरुआत 2005 में की गई थी क्या? नहीं, 2004 में की गई थी। भारत सरकार की योजना है जिसमें ओबीसी, एससी, एसटी लड़कियों को आवासीय सुविधा देते हुए शिक्षा को प्रदान करना था, ठीक है। तो ये 2004 में शुरू हुआ, पहला गलत। उत्तर प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया, दूसरा सही है बिल्कुल, ठीक। तो यहाँ पे असत्य कथन पूछ रहा है इसलिए पहला ही ऑप्शन गलत है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में मध्य पाषाण काल के किस प्रमुख स्थल से युद्ध और मानवीय आक्रमण के स्पष्ट रूप से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? अगर देखा जाए तो सराय नाहर राय, मा, मादहा, दमदमा, चुपानी मांडो, ये सभी के सभी मध्य पाषाण काल के स्थल हैं, लेकिन जो प्रमाण पूछे जा रहे हैं वो केवल और केवल सराय नाहर से मिले थे। भारत में नगरीय केंद्रों को वर्गीकृत किया गया जिनकी संख्या छह होती है। फिर यहाँ पे आगे देखते हैं, यहाँ पे कुछ अवधि है और उनके चरण हैं। जैसे अगर मैं बात करूं कि मंद वृद्धि कब हुई थी, 1990 से 21 के बीच में हुई थी। फिर आप देखोगे कि स्थायी वृद्धि कब हुई थी, 1921 से 51 के बीच में हुई थी। फिर आप देखोगे द्रुतगामी वृद्धि कब हुई, 1951 से 81 के बीच में हुई। और कम होने के निश्चित लक्षणों सहित तीव्र वृद्धि जो हो रही थी ये आपको देखने को मिलेगी 1981 से 2011 के बीच में, मतलब 2001 के बीच में, सॉरी 2001 के बीच में। अगला प्रश्न है 94, निम्नलिखित में से कौन सा मापदंड भारत में किसी अधिवास को नगरीय केंद्र के रूप में परिभाषित करने के लिए स्वीकार नहीं किया गया? देखिए जनसंख्या आकार को आप नगरीय केंद्र के लिए स्वीकार करेंगे जिसमें न्यूनतम लगभग 5000 से अधिक लोग रहें, कम से कम 5000 लोग तो रहने ही चाहिए। जनसंख्या घनत्व के लिए भी कहा गया कि 400 न्यूनतम होना चाहिए या उससे अधिक होना चाहिए। व्यावसायिक संरचना में भी कहा गया कि किसी जगह पे अगर पुरुष कार्यशील जनसंख्या लगभग 75% से अधिक है तो ये तीनों फैक्टर हो सकते हैं जिनके आधार पे आप नगरीय केंद्र के रूप में उसे स्टैब्लिश कर सकते हो, परंतु भौतिक विस्तार के आधार पर नगरीय केंद्र को परिभाषित करने की आवश्यकता नहीं है।
वर्ल्ड अर्बनाइजेशन प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसे कौन जारी कर रहा है मेरे भाई? इसे संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक विकास के द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है, अवध के नवाब वाजिद अली शाह से संबंधित कौन सा कथन गलत है? वे रहस्य नृत्य का आयोजन करते थे और जिनमें कृष्ण की भूमिका निभाते थे, बिल्कुल सही। वे ठुमरी के जन्मदाता माने जाते हैं, यह भी सही है। गुलाबो सिताबो नामक कठपुतली शैली इन्हीं के जीवन पर आधारित है, यह भी सही है। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था, मेरे दोस्त ये गलत हो जाएगा क्योंकि अठारह सौ छप्पन में डलहौजी के द्वारा अवध के ऊपर कुशासन आरोप के आधार पर अवध का विलय कर लिया जाता है और उस समय यही अंतिम नवाब होते जिनके बाद नवाब का पद समाप्त हो जाता है। जबकि इनका जो बेटा था बिरजिस कादिर और इनकी जो पत्नी थी बेगम हजरत महल, इन्होंने जो है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था, न कि वाजिद अली शाह ने। अगला प्रश्न है सत्तानवे, ग्रामीण क्षेत्र से शहरी क्षेत्र में लोगों का जो देशांत गमन होता है इसको फिलिप हैम हॉसर ने क्या कहा है? पॉपुलेशन इम्प्लाइजेशन, इम्प्लोजन। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से कौन सा एक नगर निगम नहीं है? तो देखिए गोरखपुर भी है, मुरादाबाद भी है, शाहजहांपुर भी है, शाहजहांपुर, लेकिन बस्ती नहीं है, ठीक है, बस्ती नहीं है। जबकि शाहजहांपुर की बात करेंगे तो सत्रहवां आपका नगर निगम है और टोटल हमारे यूपी में सत्रह नगर निगम ही हैं। अगला प्रश्न है आपके, बंगाल विभाजन के फलस्वरूप प्रारंभ स्वदेशी आंदोलन के नेतृत्वकर्ता का युग्म मिलाइए। देखिए बंबई में तो लोकमान्य तिलक जी ने नेतृत्व दिया था, दिल्ली में सैयद हैदर रजा ने दिया था, लेकिन मद्रास में सी राजगोपालाचारी नहीं थे, बल्कि कौन थे? चिदम्बरम साहब थे, चिदम्बरम पिल्लै इसको हम कहते हैं, ठीक है, चिदम्बरम पिल्लै इनका नाम था। तो एक और दो सही है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बीज अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र जो कि बीएचयू के अंतर्गत शामिल है वाराणसी में। शाहजहां द्वारा ईरानी फारसी पद्य शैली के कवि राजकवि नियुक्त किया गया था, किसको? कलीम को बनाया गया था। किसको? कलीम को। हालांकि शाहजहां को किसके काल के लिए जाना जाता है? तो स्थापत्य का स्वर्णकाल कहा जाता है, क्योंकि इसके समय सबसे अधिक स्थापत्य वगैरह बनी, ताजमहल भी बनी और दिल्ली का किला भी बना, मोती मस्जिद बनी, तो यहाँ से स्थापत्य का स्वर्णकाल भी इसको कहा जाता है। वित्तीय जिम्मेदारी और बजट प्रबंधन अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ मतलब वर्ष 2003 में लागू हुआ, जिसका उद्देश्य क्या था? इसी को हम लोग एफआरबीएम एक्ट भी कह देते हैं। फॉरेन फॉरेन नहीं होगा, fiscal responsibility budget management act 2003, जिसका उद्देश्य था कि राज राजकोषीय जो घाटा था इसे धीरे धीरे आप समाप्त कर दो। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश जारी करने के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो देखिए राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जो जारी होता है वो आर्टिकल 123 का प्रयोग करके होता है। उसी तरीके से राज्यपाल आर्टिकल 213 का प्रयोग करता है। यहाँ पे कौन सा कथन गलत है इसे पढ़ लेते हैं। इसे संसद के दोनों सदनों या किसी एक सदन में सत्र में न होने के दौरान जारी किया जाता है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ऐसा स्टेटमेंट गलत है। फिर से पढ़ो जरा, इसे संसद के दोनों सदनों या किसी एक सदन के सत्र में न होने के दौरान जारी किया था, ये बात गलत है। अगर मान लो एक सदन सत्र में नहीं है तो दूसरी सदन तो सत्र में चल रही होगी ना, तो फिर वहां लेके आओ, अध्यादेश क्यों लेके आ रहे हो, ठीक है, इसीलिए ये वाला गलत हो गया। इसका प्रभाव संसद द्वारा निर्मित कानून के समान होता है, बिल्कुल सही। संसद सत्र शुरू होने के बाद छह सप्ताह के अंदर ही इसे अनुमोदित करना होता है, ये भी सही है। तो ए वाला क्यों गलत हो गया, ये चीज आप समझ गए होंगे। अगला प्रश्न है, रंजकहीनता जिसको एल्बिनिज्म भी बोलते हैं, यह एक आनुवंशिक रोग है, बिल्कुल यह एक आपका जेनेटिक रोग माना जाता है। विटामिन ई को बंध्यता रोधी कारक यानी एंटी स्टेरिलिटी फैक्टर भी कहते हैं, यह भी सही है। जिसको बंध्यता रोधी बीमारी जो होती है उसे विटामिन ई का प्रयोग ज्यादा करना चाहिए। तो एक और दो सही होंगे, क्योंकि हींग फेरुला प्रजाति के पौधों के फलों से नहीं दोस्तों बल्कि जड़ों से प्राप्त होती है, इसीलिए तीसरा गलत है, पहला दूसरा ही सही है, ए ऑप्शन सही हो गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 में प्रयुक्त विधि का समान संरक्षण शब्द ग्रहण किया गया कहां से? अमेरिका के संविधान से। जबकि आर्टिकल 14 में अगर आप विधि के समक्ष समता पढ़ रहे हो यानी इक्वल बिफोर लॉ, ठीक है, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा ग्रेट ब्रिटेन यानी ब्रिटेन के संविधान से लिया गया। अब यहां पर अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 106 है, निम्नलिखित में से किस एक का प्रयोग बारूद बनाने एवं उर्वरक के रूप में होता है? तो पोटेशियम नाइट्रेट का होता है। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें कहा गया कि राज्य विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे? तो देखिए अधिकतम होता है 500 सदस्य और न्यूनतम होता है 60 सदस्य, लेकिन सिक्किम विधानसभा की बात करेंगे तो इसमें 32 विधानसभा सीट है और अभी मैंने कल ही घटनासार के करंट अफेयर्स में पढ़ाया भी था। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, पंचायतों और नगर पालिका के वित्तीय स्थिति के लिए पांच वर्ष के बाद समीक्षा के लिए एक वित्त आयोग का गठन किया जाता है जो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, क्योंकि राज्य वित्त आयोग की बात की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लौह और इस्पात उद्योग आर्थिक गतिविधियों के किस क्षेत्र में आते हैं? तो भाई लौह इस्पात उद्योग यानी इंडस्ट्री तो आपके सेकेंडरी सेक्टर में आती है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न है, पीएम गति शक्ति मिशन को गति देने वाले कारकों में कौन सा एक नहीं है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि बजट 2022-23 में लाया गया था। कब लाया गया था? बजट 2022-23 में लाया गया था और इसमें टोटल सात फैक्टर थे, जिसमें सड़क था, लॉजिस्टिक अवसंरचना थी, विमानपत्तन था, रेल मार्ग था, जल मार्ग था और माल परिवहन था और साथ ही साथ हवाई मार्ग था। तो आप देखो कि सड़क भी था, रेल भी था, जल भी था, हवाई था, ये चारों मार्ग तो थे ही थे। फिर उसके बाद माल परिवहन और लॉजिस्टिक अवसंरचना और विमानपत्तन, परंतु इसमें उर्वरक शामिल नहीं था, इसलिए डी ऑप्शन हटा दो। अगला प्रश्न, वित्त मंत्रालय के किस विभाग द्वारा प्रतिवर्ष भारत का आर्थिक सर्वेक्षण तैयार किया जाता है? जो हमारा इकोनॉमिक सर्वे होता है ना तैयार, तो ये आर्थिक मामलों का जो विभाग होता है जो किसके अंतर्गत आता है? वित्त मंत्रालय के अंतर्गत। और आर्थिक मामलों का जो विभाग होता है इसमें मुख्य आर्थिक सलाहकार के निर्देशन में इसको तैयार किया जाता है, तो ए ऑप्शन हो गया। यदि भारतीय अर्थव्यवस्था में श्रमिक प्रचलित चालू मजदूरी पर कार्य करने के लिए तत्पर हो, परंतु उस मजदूरी दर पर भी उन्हें कार्य न मिल रहा हो, तो ऐसी बेरोजगारी को क्या कहते हैं हम? अनैच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः दोस्तों एग्रीकल्चर में या ग्रामीण पृष्ठभूमि में देखी जाती है।
अगला प्रश्न है, भारत में कार्य करने वाले बैंकों को अपनी कुल जमा राशि का कुछ प्रतिशत भाग तरल कोषों के रूप में तथा शेष स्वर्ण व अनुमोदित प्रतिभूतियों के रूप में रखना अनिवार्य है और वर्तमान में 18% है। तो इसको हम एस एल आर यानी कि स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कहते हैं, वैधानिक तरल कोषानुपात। इसी के साथ एक और होता है सी आर आर की अगर हम बात करें तो ये 4.5% होता है वर्तमान में और ये आपको आर बी आई के पास रखना पड़ता है, जबकि एस एल आर बैंक अपने पास ही रखते हैं। अगला प्रश्न है आपके संस्थान और जिले की बात करेंगे। देखिए national academy of agriculture research management की बात करेंगे तो ये हो जाएगा हैदराबाद, ठीक है। केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान की बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा मैसूर। भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान की बात करेंगे तो ये हो जाएगा आपका झांसी। भारतीय सब्जी शोध संस्थान की बात करेंगे तो ये हो जाएगा आपका वाराणसी। क्या हो जाएगा? वाराणसी। तो इस आधार पे अगर आप इसके आंसर को देखेंगे मिलान करते हुए तो ए ऑप्शन ही सही होगा। अगला प्रश्न है, वह प्रक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप देश के समस्त उत्पादन साधनों का कार्य कुशलतापूर्वक विदोहन होता है, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय में निरंतर एवं दीर्घकालिक वृद्धि होती है तथा जनता के जीवन स्तर और सामान्य कल्याण का सूचकांक बढ़ता जाता है, यह परिभाषा किससे संबंधित है? तो यहां पर आप देखोगे इकोनॉमिक ग्रोथ से संबंधित है, क्योंकि ये मात्रात्मक डेवलपमेंट की बात हो रही है, यानी नेशनल इनकम और प्रति व्यक्ति आय, ये मात्रात्मक डेवलपमेंट की बात हो रही है, विकास की, तो इसे हम कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ। यदि हमने पाकिस्तान की मांग को स्वीकार नहीं किया तो इस देश में अनेक पाकिस्तान बन जाएंगे और हर दफ्तर में पाकिस्तान की एक इकाई होगी। ये सरदार पटेल जी ने कहा था, ठीक है। सरदार पटेल जी ने कहा था जब उन्होंने पाकिस्तान की मांग को स्वीकार किया और उन्होंने कहा कांग्रेस के सामने कि अगर हमने इसकी मांग को स्वीकार नहीं किया ना तो पूरे देश में बहुत सारे पाकिस्तान बनेंगे छोटे छोटे और ये जीने नहीं देंगे, ठीक है। तो ये पटेल जी ने कहा। अगला प्रश्न है आपका, स्टोरी ऑफ बारदोली पुस्तक ये किसने लिखी है? महादेव देसाई जी ने लिखी है और ये गांधी जी के निजी सचिव भी थे। अगला प्रश्न, सातवाहन राजाओं के नाम मातृ प्रधान होते थे लेकिन राज सिंहासन का उत्तराधिकारी पुत्र ही होता था, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। जैसे गौतमी पुत्र सातकर्णी, तो गौतमी कौन थी? उनकी माता का नाम था, लेकिन पुत्र ही राज सिंहासन पे बैठ रहा है। सामंतवाद का प्रथम लक्षण सातवाहन काल से ही दिखाई देने पड़ता है, बिल्कुल। ये ब्राह्मण संप्रदाय को मानते थे, यानी ब्राह्मण धर्म को मानते थे, और इन्होंने जो ब्राह्मण थे उन्हें कर मुक्त भूमि देनी शुरू कर दी थी जो मंदिर या उसके आसपास के विकास के लिए संबंधित थी, और वहीं से सामंतवाद की नींव रखनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे दोनों ही कथन असत्य नहीं है, मतलब पूछ रहा है असत्य तो हमने कह दिया नहीं पहला गलत और नहीं दूसरा गलत है, दोनों ही सही है। अगला प्रश्न है आपका 119 नंबर पे अगर आप देखोगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में न्यायपालिका और कार्यपालिका को पृथक करने की मांग की गई थी? तो 1886 का जो अधिवेशन था कोलकाता का, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी साहब ने की थी। अच्छा, 1905 में एक अधिवेशन हुआ था जो बनारस में हुआ था और इसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले जी ने की थी। हालांकि इस प्रश्न का उत्तर तो ए हो गया। एशियाटिक रिसर्चेज नामक पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? तो सर विलियम जोन्स के द्वारा किया गया और इन्हीं के द्वारा सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की स्थापना भी की गई थी, मतलब एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की गई थी। अब यहाँ पर अगले प्रश्न को देखते हैं, उच्चतम न्यायालय के निम्नलिखित मुख्य न्यायाधीशों में से किसका कार्यकाल सबसे अधिक रहा है? तो ये हो जाएगा why we Chandrachud, जो वर्तमान में हमारे चंद्रचूड़ साहब जी जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, इन्हीं के पिताजी हैं ये, जो 1978 से लेकर 85 तक सबसे लंबे समय तक मुख्य न्यायाधीश के रूप में रह चुके हैं। अगला प्रश्न है, किस एक को भारतीय संसद के द्वारा नहीं हटाया जा सकता? तो देखो कैग की बात अगर हम करें तो इसको भी हटा सकते हैं, भारत के राष्ट्रपति को भी हटा सकते हैं, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश भी, परंतु भारत का महान्यायवादी जिसका वर्णन 76 में किया गया है, ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं और इन्हीं के द्वारा जो निर्धारित पारिश्रमिक होता है मेहनताना, ये प्राप्त करते हैं भारत के महान्यायवादी। प्रथम भाषा, जो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? तो 1955 में किया गया था और किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो बीजी खेर साहब की अध्यक्षता में किया गया था। भारतीय संविधान के अनुसार कौन से राज्य की विधायिका में सम्मिलित होते हैं? तो राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, जहां पे विधान परिषद है, जैसे वर्तमान में छह राज्यों में, लेकिन उसमें राष्ट्रपति शामिल नहीं होता क्योंकि ये केंद्र की विधायिका में शामिल होते हैं। तो एक दो चार, सॉरी एक तीन चार, एक तीन चार सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, अब यहां से आप देखोगे जो अभी तक हम टेस्ट पेपर करते थे, 12 टेस्ट पेपर हमने जो किए उसमें करंट अफेयर्स पुरानी थी, इसीलिए हम उसे सॉल्व नहीं कर रहे थे क्योंकि वो 17 मार्च को एग्जाम को ध्यान में रख के तैयार की गई थी। लेकिन अब जो है आपकी अक्टूबर के लिए की गई है, तो इसमें जनवरी का करंट अफेयर्स होगा, अगले टेस्ट पेपर में कल आपको फरवरी मिलेगा, फिर मार्च मिलेगा, तो ऐसे कंटिन्यू अब आपका रिदम बनता रहेगा। तो यहां देखोगे 26 अक्टूबर 1946 को बनी अंतरिम सरकार में निम्न में से कौन सा सदस्य मुस्लिम लीग से था? तो आई आई चुंदरीगर, चुंदरीगर, ठीक है। अब यहां पर हम चलते हैं अपने करंट अफेयर्स के प्रश्न को कि जनवरी 2024 में जारी global fire power military strength ranking 2024 में अमेरिका ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, तो भारत को हमें चौथा स्थान मिला, भारत को चौथा स्थान मिला, यानी वर्ल्ड के स्तर पे जो मिलिट्री पावर है वो चौथे नंबर पे है भारत की। अगला प्रश्न आपका पूछा जा रहा है, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो बी आर गवई साहब को चुना गया, बी आर गवई साहब को। अगला प्रश्न यहाँ पे, भारत कौशल रिपोर्ट 2024 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में युवाओं के बीच काम करने हेतु सर्वाधिक पसंदीदा राज्य बनकर उभरा है? तो केरल। बहुत सारे युवा चाहते हैं कि हम केरल में जॉब करें। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में उस्ताद राशिद खान का निधन हो गया, ये किससे संबंधित है? ये ख्याल गायक थे, हालांकि ये यूपी से भी संबंधित थे क्योंकि यूपी में बदायूं जो कि बरेली के पास है, बदायूं में ही इनका जन्म हुआ था।
अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सही है? 1 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में पूर्णतः बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया। तो ये बात गलत हो जाएगी, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने नहीं बल्कि हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसका उद्घाटन किया था। तो पहला गलत हो गया। मुख्यमंत्री डॉक्टर संपूर्णानंद ने लखनऊ में देश का पहला सैनिक स्कूल प्रारंभ किया था, बिल्कुल सही बात है। उन्होंने पूरे देश का पहला मिलिट्री स्कूल यहीं पर स्टैब्लिश किया था, लेकिन वहां पर लड़के लड़कियां दोनों पढ़ रहे होंगे शायद, परंतु यहां पूछा रहा है केवल और केवल गर्ल्स के लिए, लड़कियों के लिए, तो ये आपके मथुरा वृंदावन में ओपन किया गया। तो पहला गलत हो गया, दूसरा सही है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में भारतीय नौसेना के प्रमुख एडमिरल आर रवि कुमार ने दृष्टि 10 स्टार लाइनर का अनावरण किया। ये क्या है? यह स्वदेश निर्मित मानव रहित हवाई यान है, जिसको हम कह सकते हैं ड्रोन की तरह, और यह स्वदेश निर्मित है, तो बी ऑप्शन हो गया। जनवरी 2024 में छठा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया गया था, कहां पे? तमिलनाडु में किया गया था। अगला प्रश्न आपका आएगा 133, क्योंकि अब हम आगे सारे करंट अफेयर्स के प्रश्न करेंगे हर एक टेस्ट में, क्योंकि अब जनवरी के बाद फरवरी मार्च ये पूरी सीरीज चलेगी। PDF इसकी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, उसका लिंक वीडियो के नीचे दिया गया है। जनवरी 2024 में निम्न में से किस एक देश ने विश्व का पहला मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम शुरू किया? तो कैमरून ने किया। किसने? कैमरून ने। जनवरी 2024 में भारत में किस मध्य एशियाई देश में मध्य खंजर 11 नामक संयुक्त अभ्यास हुआ? तो भारत और किर्गिस्तान के बीच हुआ था, और ये कहां पर आयोजित हुआ था? हिमाचल प्रदेश में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट है हमारा, आज ही मैंने घटनासार की करंट अफेयर्स में पढ़ाया था ये टॉपिक। जनवरी 2024 में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण शहर स्वच्छता रैंकिंग 2023 के अनुसार किन दो शहरों को संयुक्त रूप से भारत के सबसे स्वच्छ शहर होने के रूप में घोषित किया गया? तो सूरत और इंदौर। इंदौर आपका सातवीं बार ऐसा था जो पहली पोजीशन प्राप्त करता है, और ये मैंने आज ही करंट अफेयर्स में पढ़ाया भी था आपको। जनवरी 2024 में छठे खेल इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन, ये भी तमिलनाडु में था, वही रिपीटेड प्रश्न आ गया ये। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में जी राम मोहन राव किस कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए, किसके? तो ये सेबी के कार्यकारी निदेशक नियुक्त किए गए हैं। 2024 में गैब्रियल अट्टल निम्नलिखित में से किस यूरोपीय देश के पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री बने? भैया फ्रांस के बने हैं ये। देखो फ्रांस में समलैंगिक प्रधानमंत्री बन जा रहा है और भारत में अभी समलैंगिकता के लिए इतनी लड़ाई लड़नी पड़ी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने तो इसको वैधानिक कर दिया है, लेकिन आज भी हमारी सोसाइटी इसे एक्सेप्टेबल नहीं मानती है। जनवरी 2024 में 19वां गुट निरपेक्ष आंदोलन नैम शिखर आयोजन किया गया शुरू, कहां पे? कंपाला युगांडा में किया गया था। जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश के किस शहर में know your army festival, know your army festival का आयोजन किया गया था? तो ये आपके लखनऊ में किया गया था।
अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से कौन विश्व व्यापार संगठन है कि डब्ल्यूटीओ का भारत का नया राजदूत बनाया गया डब्ल्यूटीओ संगठन में? तो ये हो जाएंगे आपके सेंथिल पांडियन। जनवरी 2024 में ओओसीएल वालेंसिया नामक विश्व के सबसे बड़े कंटेनर जहाज का निर्माण किस देश के द्वारा किया गया? तो चीन के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में निम्न में से किस देश की संसद के द्वारा उपभोग के लिए कुत्तों के प्रजनन एवं वध पर प्रतिबंध लगाने हेतु एक विधेयक पारित किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका दक्षिण कोरिया, और यह विधेयक आपका 2027 से प्रभावी होगा। जनवरी 2024 में जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई में हुआ। अगला प्रश्न है 145, जनवरी 2024 में चौथे राष्ट्रीय चिल्का पक्षी महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो अगर आप देखोगे चिल्का की बात है तो आपको पता होना चाहिए ओडिशा में होगा, बिल्कुल। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किन्हें भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये आपके सही उत्तर हो जाएंगे अनिल कुमार लोहाटी, जबकि इससे पहले वो रेलवे मंत्रालय से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में भारत ने किस देश के साथ मिलकर ग्रीन फ्यूल्स अलायंस पे समझौता किया? तो डेनमार्क के साथ। जनवरी 2024 में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में किसने पुरुष एकल का खिताब जीता? तो जैनिक सिनर ने जीता, और इसमें पराजित कौन हुए? डेनियल मेदवेदेव हुए, क्योंकि इन्हें हराया गया। अगला प्रश्न है 149, जनवरी 2024 में किस राज्य सरकार ने जंगली कुत्तों के परिवार कैनिड के लिए एक संरक्षण रिजर्व को स्थापित करने की घोषणा की थी? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 निम्नलिखित में से किन दो हस्तियों को भारत का उत्तर प्रदेश पहला उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान प्राप्त हुआ? तो ये हो जाएंगे आपके ऋतु करिधल श्रीवास्तव और नवीन तिवारी। ऋतु करिधल श्रीवास्तव जी की बात करेंगे तो ये लखनऊ से संबंधित है, यानी लखनऊ की रहने वाली हैं, और इन्होंने जो 2013 में मंगलयान मिशन छोड़ा गया था, मंगल मिशन, उसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नवीन तिवारी जी की बात करेंगे तो इन्होंने पहला यूनिकॉर्न दिया भारत को। हालांकि भारत में तो 61 से अधिक यूनिकॉर्न चल रहे हैं इस समय, लेकिन जो पहला यूनिकॉर्न दिया था वो इन्होंने ही दिया था। तो ये हो गए आपके टेस्ट नंबर 13 कंप्लीट, हमारा फुल टेस्ट। अभी लगातार आपको 4 से 5 फुल टेस्ट मिलेंगे, फिर इसके बाद सब्जेक्ट टेस्ट वापस करेंगे। जैसे हमने पॉलिटी किया, ज्योग्राफी किया, हिस्ट्री किया, बचे हुए जैसे एनवायरनमेंट हो गया, साइंस हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, ये भी सब्जेक्ट वाइज हम टेस्ट करेंगे। लेकिन अभी जो आपको लगातार 4-5 दिन टेस्ट पेपर मिलेंगे ये आपको फुल टेस्ट मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, तो लाइक कर देना दोस्तों, चैनल पर पहली बार तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.